Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। Class 8 Civics Chapter है understanding secularism. अब जरा आप रिकॉल कीजिए जो हमने पिछला चैप्टर पढ़ा था, चैप्टर 1 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के की फीचर्स में हमने Secularism पढ़ा था। एक बेसिक आइडिया मैंने आपको दिया था उस चैप्टर में। क्या था बेसिक आइडिया Secularism का? धर्मनिरपेक्षता, यानी कि जो भी कंट्री है वो सभी रिलीजन्स को इक्वली ट्रीट करेगी। तो अब हम क्या करने वाले हैं कि ये जो की फीचर था हमारा Secularism का, उस Secularism को ब्रॉड डायमेंशन से समझेंगे कि Secularism क्या होता है, क्यों होता है, कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो मतलब ये की फीचर पे एक अपने आप में पूरा का पूरा चैप्टर है, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपको कुछ नई चीजें जानने को मिलेगी, नई चीजें सीखने को मिलेगी। अब यह वाला जो वीडियो है इसमें आपको मैं इंट्रोडक्शन देने वाला हूं इस चैप्टर का। तो यहां से हम स्टार्ट करते हैं कि आप इमेजिन कीजिए, imagine the religious freedom in India with any non secular country. Non secular country क्या होता है? जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको नॉन सेक्युलर कंट्री का, कि नॉन सेक्युलर कंट्री में हम कह लेते हैं सऊदी अरेबिया, यानी कि वहां पर वो सारे धर्मों को टॉलरेट नहीं करते हैं ना, वो सिर्फ एक धर्म को, एक स्पेसिफिक धर्म को प्रमोट करते हैं। ये उनकी स्टेट पॉलिसी, मतलब ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है, वहां के जो राजा है उनकी पॉलिसी की हम सभी धर्मों को समान नजरों से नहीं देखेंगे, तो वो नॉन सेक्युलर कंट्री हो गया। अब उस नॉन सेक्युलर कंट्री में जितनी रिलीजियस फ्रीडम है उसको आप इंडिया से कंपेयर कीजिए, आपको जमीन आसमान का फर्क दिखेगा। इंडिया को हम क्या कहते हैं, एक सेक्युलर कंट्री कहते हैं। अब on being a secular country we are providing variety of freedom, religious freedom. कैसी रिलीजियस फ्रीडम है? हम सभी धर्म के लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी देते हैं गवर्नमेंट जॉब्स में आने की, किसी को भी धर्म के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं करते हैं। तो बहुत सारी मल्टीपल चीजें ऐसी देखने को मिलती है जहां हमें समझ में आता है क्या कि इंडिया में जितनी रिलीजियस फ्रीडम है उतनी एक नॉन सेक्युलर कंट्री में नहीं होगी। जैसे एग्जांपल में अगर आप देखोगे तो अगर आप देखते हो Jews in Germany during Hitler, तो हिटलर के टाइम पीरियड पे, ठीक है, जर्मनी के रूलर थे हिटलर, ठीक। अब कब की बात है? सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड की बात है। उस समय पे रिलीजन के बेसिस पे, क्योंकि जर्मनी में क्या हो रहा था कि जो नॉर्डिक जर्मन आर्यंस थे, जो मेजोरिटी क्रिश्चियंस थे, वो ज्यूज को परसिक्यूट करते थे, परेशान करते थे। किस बेसिस पे? सिर्फ रिलीजन के बेसिस पे। तो अगर क्या होता है, एक नॉन सेक्युलर कंट्री होता है और वो सारे धर्मों को अगर समान नजरों से नहीं देखता है तो उसके चलते बहुत लार्ज स्केल पे क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, एक्सक्लूजन होता है, परसिक्यूशन होता है। किसका? रिलीजियस माइनॉरिटीज का। और किस ग्राउंड पे होता है? On the grounds of religion. ये सब धर्म के ग्राउंड पे होता है कि हाँ, धर्म के नाम पे लड़ाइयां हो रही है, धर्म पे, धर्म के नाम पे एक डोमिनेटिंग रिलीजन दूसरे आ, कह सकते हैं कि जो माइनॉरिटी रिलीजन है उसे क्या कर रहा है, सप्रेस कर रहा है, डरा रहा है, धमका रहा है। तो इस सेंस में क्या है, हम ये समझ में आता है हमें कि एक कंट्री का जो सेक्युलर कंट्री है वहां पे लोगों को धर्म के बेसिस पे या फिर रिलीजन के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन फेस करने के चांसेस कम रहते हैं compare to a non secular country. अगर एक और एग्जांपल देखें हम तो जैसे Muslims and Christian minority in Israel. अब क्या होता है कि ज्यूज को जिस, जिस तरह से जर्मनी में डिस्क्रिमिनेट किया गया था, एक्सक्लूजन हुआ था, उनका प्रोसिक्यूशन हुआ था, तो ज्यूज ने अपनी एक कंट्री बनाई इजराइल, ठीक है। अब इजराइल में क्या होता है तो वो भी सेम रिपीट कर रहे हैं, वो वहां पे जो मुस्लिम्स और माइनॉरिटी क्रिश्चियंस हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करते हैं। तो एक सेक्युलर कंट्री में आप समझ सकते हो कि कितने पॉजिटिव पॉइंट्स है कि वहां पे डिस्क्रिमिनेशन रिलीजन के बेसिस पे नहीं होता है, रिलीजियस ग्राउंड्स पे सभी को इक्वली ट्रीट किया जाता है। अब अगर ग्राउंड ऑफ रिलीजन की बात की जाए तो ये क्या होता है, this discrimination happens even on large scale when no when one religion is given official recognition by the state at the expense of expenses of other religion. इस चीज को समझो, क्या बताया देखो यहाँ पे, एक सेकेंड रुकिए, हाँ आपको अभी इसको कनेक्ट करके देते हैं। ये देखो, this discrimination happens even on large scale when one religion is given official recognition. Religion being given official recognition, इसका मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए, सपोज एक एग्जांपल लेते हैं हम, सपोज एक एग्जांपल लेते हैं कि इंडिया में अब क्या होता है, इंडिया में मेजोरिटी रिलीजन जो है जैसे हिंदूज, तो हिंदूज को एक समय के लिए क्या दे दिया, ऑफिशियल रिकॉग्निशन दे दिया गवर्नमेंट ने। तो अब जब गवर्नमेंट इस चीज को रिकॉग्नाइज कर लेगी तो गवर्नमेंट किसको सपोर्ट करेगी, जिस जिस रिलीजन को वो रिकॉग्नाइज कर रही है, जिस रिलीजन को वो सपोर्ट दे रही है। तो इसके चलते क्या होगा कि एक रिलीजन ज्यादा पावर में हो जाएगा compare to another religion which are existing in the country. तो जो दूसरे रिलीजन, जो दूसरे धर्म के लोग देश में रह रहे हैं, उन लोगों को अब क्या करना पड़ेगा, उन लोगों को अब डर के रहना पड़ेगा, उन लोगों को, उन लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है, सारी चीजें हो सकती है। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा पावरफुल कौन होता है, मैंने चैप्टर वन में बताया था, कंट्री में सबसे ज्यादा पावरफुल होती है गवर्नमेंट, जो स्टेट होता है वो सबसे ज्यादा पावरफुल होता है। तो इस सेंस में अगर गवर्नमेंट किसी एक रिलीजन को सपोर्ट कर देगी तो दूसरे रीजन के लोगों को क्या एक डर, एक कह सकते हैं कि सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी डेवलप हो जाएगा। तो वही चीज यहाँ पे है कि अगर एक रिलीजन को ऑफिशियल रिकॉग्निशन मिलती है किसके द्वारा, स्टेट के द्वारा, at the expenses of other, at the expenses of other मतलब क्या है कि जो दूसरे रिलीजन है उन्हें सफर करना पड़ेगा। तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में this is the ugliest form of कह सकते हैं रिलीजियस ग्राउंड पे जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसका, कि धर्म के नाम पे सबसे ज्यादा जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो उसका सबसे बुरा परिणाम हो सकता है कि एक रिलीजन को ऑफिशियल रिकॉग्निशन मिल जाए स्टेट से और दूसरे रिलीजन जो उन्हें उन्हीं के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। तो I hope आपको एक बेसिक आइडिया क्लियर हुआ इतनी सारी चीजें पढ़ने के बाद में कि Secularism क्या है, जो हमने पहले चैप्टर में भी पढ़ा था। फिर दूसरी चीज ये कि जो Secularism है तो Secularism को किस तरह से एक नॉन सेक्युलर कंट्री के ऊपर एडवांटेज मिलते हैं, जो एक सेक्युलर कंट्री है उसको कितने सारे एडवांटेज मिलते हैं compare to a non secular country. तो therefore we can say religious neutrality of state is most important thing. तो अगर एक स्टेट रिलीजियस ग्राउंड्स पे न्यूट्रल है, मतलब वो सभी धर्मों को समान नजरों से देखता है, तो ये बहुत अच्छा होता है देश के लिए। क्यों? क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन, एक्सक्लूजन, प्रोसिक्यूशन, ये सारी चीजें जो है वो नहीं होती है। क्लियर है? अब इस चैप्टर में हम यही सारी चीजें पढ़ने वाले हैं इन डेप्थ में। क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, what we are going to study in this chapter. तो देखिए कंटेंट ये होने वाला है मीनिंग ऑफ सेक्युलरिज्म, मतलब व्हाट इज सेक्युलरिज्म से स्टार्ट करेंगे जैसे आपका बुक में दिया है। फिर why it is important to separate religion from the state, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक, कि जब आप एक सेक्युलर कंट्री बोलते हैं, सेक्युलरिज्म का मतलब क्या होता है कि separation between state and government, state and religion, मतलब धर्म को और जो गवर्नमेंट है उन चीजों को आप अलग कर देते हो। तो सवाल ये उठता है कि अलग करना क्यों है, उसके पीछे के हम कारण समझेंगे इस चैप्टर में। इंडियन सेक्युलरिज्म को देखेंगे। पता है ऐसा कहते हैं कि Indian secularism is different from the secularism of west. Secularism of west मतलब क्या है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज है, वेस्टर्न कंट्रीज मतलब यूरोपियन, अमेरिका वगैरह ये सारी कंट्रीज जो है, तो इन कंट्रीज में जिस तरह से सेक्युलरिज्म को प्रैक्टिस किया जाता है और इंडिया में जिस तरह से सेक्युलरिज्म को प्रैक्टिस किया जाता है, दोनों में फर्क है कुछ। तो वो क्या है, इंडियन सेक्युलरिज्म के पर्सपेक्टिव से हम इस चैप्टर को समझेंगे और कंपेयर करेंगे दूसरी कंट्रीज के साथ में। तो these are going to be our broad topics. In topics को हम इन डेप्थ समझेंगे एक एक करके। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जा सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे व्हाट इज सेक्युलरिज्म। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था कि ये चैप्टर किस बारे में है और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। आई होप आपने उस वीडियो को देखा है और चीजें क्लियर हैं आपको। तो अभी अब हम सारे टॉपिक्स लेते चलते हैं। पहला टॉपिक क्या हमारा, व्हाट इज सेक्युलरिज्म। अब बताइए व्हाट इज सेक्युलरिज्म। देखिए सेक्युलरिज्म क्या है वो तो आप लोगों को पता है कि आप क्या कर रहे हो, रिलीजियस टॉलरेंस को अडॉप्ट कर रहे हो, आप आ, हर रिलीजन को इक्वली ट्रीट कर रहे हो। बाकी बेसिकली इसके रूट वर्ड में जाते हैं, रूट वर्ड में जाते हैं मतलब जहां से ये ओरिजिनेट हुआ है। तो सेक्युलर का मतलब ये होता है separation of religion from the state. दो चीजें आ गई यहां पर, क्या? Separation of religion from state. तो मतलब आपने धर्म को गवर्नमेंट से, कंट्री से बिल्कुल अलग कर दिया, मतलब रिलीजियस मैटर्स एक अलग चीज हो गए और जो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट से जुड़े ऑफिशियल्स और उनके काम करने का तरीका वो एक अलग चीज हो गए, और आप क्या कर रहे हो, दोनों को अलग कर दे रहे हो। पहले क्या होता था, पहले थियोक्रेटिक सोसाइटीज होती थी। थियोक्रेटिक सोसाइटीज क्या होती है मैं समझाता हूं, ठीक है, समझ लीजिए, इससे आपको फायदा मिलेगा, सिलेबस में नहीं है लेकिन फायदा मिलेगा। पहले ऐसा होता था कि जो धर्मगुरु होते थे ना, मतलब जो रिलीजियस लीडर्स होते थे, वही लोग देश भी चलाते थे। होता था पहले ऐसा, जैसे आपने देखा होगा मूवीज में अधिकतर क्या होता है, मूवीज में जो राजा है तो राजा किसकी सलाह लेते थे, राजा सलाह रहते थे पुजारी की, या फिर जो कह सकते हैं जो पुरोहित होते थे। बाहुबली देखिए, तो उसी तरह से क्या होता था कि पहले रिलीजियस मैटर्स जो थे तो वो गवर्नेंस में या फिर गवर्नमेंट के मैटर्स में बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस होती थी, तो अधिकतर ये दोनों चीजें जुड़ी हुई रहती थी। और उसके चलते क्या है कि धर्म पे, धर्म, धर्म के नाम पे क्या होता था, लोगों के साथ में कभी-कभी गलत भी हो जाता था, या फिर कह सकते हैं जो दूसरे रिलीजन रहते थे, जो माइनॉरिटी रिलीजन रहते थे, उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो जाता था। तो इस सेंस में क्या है कि सेक्युलर कंसेप्ट निकल के आया। ये सेक्युलर कंसेप्ट क्या बोलता है? सेक्युलर कंसेप्ट बोलता है separation of religion from state. मतलब आप रिलीजन को और स्टेट को दोनों को अलग-अलग रखोगे, अब कोई इंटरलिंकिंग नहीं होगी दोनों में, ठीक है। रिलीजियस अपना एक अलग मैटर होगा, गवर्नमेंट गवर्नेंस ये सारी चीजें एक अलग मैटर होगा। तो ये सेक्युलर आइडिया था। अब सवाल ये आता है कि ये होता क्यों है, ठीक है, वाई, तो उसको समझाता हूं मैं आपको। देखो, हमने फंडामेंटल राइट्स पढ़े थे, ध्यान करो पिछले वीडियो, पिछले चैप्टर में पढ़े थे हमने। तो फंडामेंटल राइट्स में हमने क्या पढ़ा था, एक राइट हमारा भी है right to freedom of religion, एक अधिकार हमारा ये भी है कि हमें जिस धर्म को हम अपनाना चाहें, जिस धर्म को हम फॉलो करना चाहें, जिस रिलीजन को हम क्या करना चाहें, लोगों तक पहुंचाना चाहें, उस चीज की हमें पूरी आजादी होती है, ये हमारा फंडामेंटल राइट है। अब देखो क्या है, एक चीज और हमने पढ़ी थी फंडामेंटल राइट में कि फंडामेंटल राइट क्यों दिए जाते हैं, ताकि जो स्टेट की टेरेनी है, स्टेट की टेरेनी मतलब क्या है कि स्टेट पावरफुल होता है। अब स्टेट पावरफुल है तो हो सकता है वो आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है। तो उस सेंस में क्या है कि स्टेट से हमारे फंडामेंटल राइट्स को बचाने के लिए, हमारे अधिकारों को बचाने के लिए हमें एक right to freedom of religion भी दिया है। Right to freedom of religion इसलिए दिया है क्योंकि स्टेट जो है, अगर मान लो स्टेट किसी एक रिलीजन को सपोर्ट करता है, ये सेपरेशन अगर नहीं होता मान लो, ठीक है, ये सेपरेशन नहीं होता और स्टेट किसी एक रिलीजन को क्या करता, प्रमोट करता, तो उसके चलते क्या होता, उसके चलते क्या आप आपके right to freedom of religion को प्रैक्टिस कर पाते, नहीं कर पाते। Where the constitution provides individual the freedom to live by their religious beliefs and practices as they want. तो ये वही बताया गया है कि right to freedom of religion आपको क्या बताता है कि इंडिविजुअल अपने हिसाब से, अपनी इच्छा के अनुसार अपने रिलीजियस बिलीफ्स को फॉलो करे और उनके हिसाब से रहे, उनको प्रैक्टिस करे। लेकिन अगर स्टेट आजादी नहीं दे आपको, अगर स्टेट के पास में ये पावर हो कि वो आपकी रिलीजियस फ्रीडम पे एनक्रोच कर दे, आपकी रिलीजियस फ्रीडम को रोक दे, तो क्या उस सेंस में आप प्रैक्टिस कर पाएंगे अपने इस अधिकार को, अपने इस फंडामेंटल राइट को? जवाब दीजिए, नहीं कर पाओगे ना। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में सेकुलर कंसेप्ट जरूरी है कि सेपरेशन होना चाहिए किसके बीच में, रिलीजन के बीच में और स्टेट के बीच में। तो अभी अब जो हमारा एक क्वेश्चन बनता था, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था क्या, कि why, why is it required to separate state from the religion, तो उसमें एक पॉइंट ये भी लिख सकते हैं आप क्या, कि आपके फंडामेंटल राइट्स जो हैं उसमें से एक फंडामेंटल राइट क्या है, right to freedom of religion. और उस right to freedom of religion को अगर आपको एक कह सकते हैं पूरी तरह से अगर एक्सरसाइज करना है, उस अधिकार को पूरी तरह से एंजॉय करना है, तो उसके लिए it is required that you should separate religion from state. आपको धर्म और राज्य दोनों को अलग-अलग करना होगा। Therefore secularism was adopted in India. क्यों अडॉप्ट किया गया? ताकि हम इंडिविजुअल राइट्स को बचा सके स्टेट की टेरेनी के अगेंस्ट में।
What is your idea of religious tolerance, ये भी एक सवाल बनता है, ठीक है। अब ये तो हमने इन जनरल देखा, बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज है इसमें देखना, ये हमने इन जनरल देखा कि रिलीजन, व्हाट इज Secularism, तो separation of state from, separation of religion from state, और उसी के साथ साथ हमने इसकी नीड भी समझ ली कि क्यों करना पड़ेगा ऐसा। अब अगर आपसे पूछा जाए, आप एट्थ क्लास में अभी अभी आप लोगों से पूछा जाए कि आपका आइडिया क्या है रिलीजियस टॉलरेंस को लेकर। टॉलरेंस मतलब क्या है कि आप कितना टॉलरेट करते हो। जैसे बोलते हैं ना आपके टीचर्स कभी-कभी आप क्लास में जब मस्ती करते हैं तो बोल देते हैं कि now will not tolerate you, तो उसका मतलब यही होता है कि आप किस हद तक सारे रिलीजन्स को इक्वली ट्रीट कर सकते हैं, कब तक सारे रिलीजन्स को लिबर्टी दे सकते हैं। तो आपका आइडिया क्या है रिलीजियस टॉलरेंस को लेकर, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था आप ही जैसे बच्चों से, तो उन लोगों ने ऐसे आंसर्स दिए, ऐसे आंसर्स दिए मतलब ये कुछ पेंटिंग्स बताई, ठीक है। अब ये पेंटिंग्स बताती, जैसे sixth class, seventh class, eighth class के बच्चों के द्वारा ये पेंटिंग बनाई गई है, तो पेंटिंग बताती है, आपकी बुक में दी है देखो, वो पेंटिंग बताती है कि जैसे आपसे पूछा जाए कि रिलीजियस टॉलरेंस क्या होती तो आपके मन में क्या इमेज फॉर्म होती है। तो जैसे किसी ने क्या बनाया है, चारों मतलब मंदिर भी बना दिया, मस्जिद भी बना दिया, गुरुद्वारा भी बना दिया। अब ये गुरुद्वारा के ऊपर देखो मासूम होते हैं ना बच्चे, उन्होंने क्या लिखा है, गॉड, ठीक। तो इस तरह से आपने एक आइडिया डिपिक्ट किया है। तो रिलीजियस टॉलरेंस क्या होता है? रिलीजियस टॉलरेंस यही होता है कि सारे लोग प्रेम भाव से साथ में रह सके। आप जैसे यहाँ पे देख रहे हैं हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी लोग मिलते जुलते दिखाई दे रहे हैं। फिर एक पेंटिंग ये भी है, कौन सी है ये पेंटिंग? ये पेंटिंग बताती है, देखो इसमें उन्होंने ग्लोब बनाया है, ग्लोब के साथ में क्या किया है, फिर variety of religious, variety of religions are being shown in this globe. तो उसमें देखो आप यहाँ पे हिंदूज भी हैं, मुस्लिम्स भी हैं, सिख भी हैं, सभी रिलीजन के लोगों को क्या कर दिया है, एक ही ग्लोब में दर्शाया है। तो ये बताता है रिलीजियस टॉलरेंस मतलब क्या है कि दुनिया जो है या फिर देश जो है किसी एक धर्म के लिए नहीं बना होता, वो सभी के लिए बना होता है। तो these drawing shows some of the values and ideas of the student of your age about religious tolerance. मतलब आपकी, आप ही की एज के कुछ स्टूडेंट्स हैं, उन लोगों का रिलीजियस टॉलरेंस के टुवर्ड्स क्या आइडिया है वो आप उनकी पेंटिंग से समझ सकते हैं। आई होप आपको ये चीजें क्लियर हुई हैं कि Secularism क्या होता है, separation of religion from state, ये डेफिनेशन याद रखना है, ये लिखना है आंसर में। फिर उसके बाद में हमने ये भी देख लिया कि क्यों सेपरेशन जरूरी है, ताकि हमारे इंडिविजुअल राइट्स जो है, हमारा right to freedom of religion जो है उसे हम क्या कर सकें, प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। तो एक पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है, क्योंकि अब जो हम अगला क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं या फिर अगला टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो कौन सा है, why is it required to separate religion from state, separation क्यों जरूरी है, तो उस टॉपिक में आपको यह कंसेप्ट मदद देगा, ठीक है। तो Next Video में हम वही चीजें डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे why is it important to separate religion from the state, और यही आपका क्वेश्चन बनेगा तीन नंबर में, पांच नंबर में। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था व्हाट इज सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म क्या है, रिकॉल करो जल्दी से। हमने पढ़ा था कि secularism is separation of religion from state. ठीक है, अब सवाल यह आता है कि सेपरेशन क्यों जरूरी है। अब उसी चीज को हम समझने वाले हैं। वैसे तो मैंने आपको एक बेसिक हिंट पिछले वीडियो में ही दे दिया था, क्या कि आपको अगर इंडिविजुअल राइट्स को प्रोटेक्ट करना है किसके अगेंस्ट में, स्टेट के अगेंस्ट में, तो आपको सेक्युलरिज्म को अडॉप्ट करना पड़ेगा। बाकी इस क्वेश्चन को इन डेप्थ, मतलब अगर हम समझें, इस टॉपिक को समझें, तो इसमें आंसर क्या जाना है आपका, वो अब हम डिस्कस करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को समझो अच्छे से, अंडरस्टैंड द क्वेश्चन। क्या बोल रहा है कि सेपरेट करना है, किसको किसको सेपरेट करना है? यहां पे सेपरेट करना है रिलीजन को और स्टेट को। रिलीजन भी समझाया है आपको, स्टेट भी समझाया है। रिलीजन मतलब जो धर्म, अलग अलग धर्म होते हैं बहुत सारे, और स्टेट मतलब क्या है कि जो कंट्री की जो पूरी गवर्नेंस का जो स्टैब्लिशमेंट है, ठीक है, वो स्टेट हो गया हमारा। स्टेट और गवर्नमेंट में मैंने आपको डिफरेंस समझाया था। स्टेट सॉवरेन एंटिटी को बोलता है और गवर्नमेंट क्या होता है, गवर्नमेंट जो आती है और चले जाती है पांच सालों की। तो जो देश चला रहे हैं वो गवर्नमेंट, और जो देश है वो स्टेट। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। स्टेट मतलब आप ऐसा नहीं कि महाराष्ट्र राजस्थान समझने लगे, स्टेट यानी पूरी कंट्री के लिए यूज किया गया है। ठीक, तो अगर अब हम क्वेश्चन को समझ गए हैं तो अब उसके आंसर पे आते हैं कि the separation between the religion and state power is required for a country to function democratically. अब यहां पे क्या अंडरलाइन करना है आपको, फंक्शन डेमोक्रेटिकली अंडरलाइन करो। देखो समझो इस चीज को, क्या है, कह रहे हैं कि सेपरेशन जो है किसके बीच में, रिलीजन और स्टेट के बीच में, वो जरूरी है ताकि कंट्री किस तरह से काम कर सके, डेमोक्रेटिकली काम कर सके, कंट्री डेमोक्रेटिकली काम कर सके। आप सोच रहे होंगे सर क्या बोलना चाह रहे हो और कैसे बोलना चाह रहे हो, दो मिनट रुको। देखो डेमोक्रेटिक सोसाइटी का मतलब क्या होता है, एक डेमोक्रेसी क्या बोलती है, डेमोक्रेसी ये बोलती है कि इक्वल रिप्रेजेंटेशन हो, ठीक है, इक्वालिटी में विश्वास रखती है, फ्रीडम में विश्वास रखती है डेमोक्रेसी। ठीक है, जो डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं होती है वो उनके यहाँ क्या इक्वालिटी होती है, नहीं होती है। वोटिंग राइट होते हैं सभी के पास, नहीं होते। क्या वहां पर लोगों को आजादी होती है, नहीं होती है। तो उसी सेंस में क्या है कि अगर आपको आपकी कंट्री को एक डेमोक्रेटिक कंट्री बताना है तो उसके लिए इंडिविजुअल्स को फ्रीडम होना चाहिए। फ्रीडम किस चीज की होना चाहिए, अपने रिलीजन को चूज करने की। अगर आपको अपनी कंट्री को डेमोक्रेटिक बताना है तो इक्वालिटी होना चाहिए। इक्वालिटी किस सेंस में, सभी सेंस में, जेंडर के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे, कास्ट के बेसिस पे, हर बेसिस पे इक्वालिटी होना चाहिए। तो अब अगर हम घूम के वापस सवाल पे आते हैं तो सेपरेशन क्यों जरूरी है, ताकि आपकी कंट्री डेमोक्रेटिक तरह से फंक्शन कर सके। ठीक है, अगर डेमोक्रेटिक तरह से आपकी कंट्री को आपको चलाना है तो आपको क्या करना होगा कि स्टेट की डोमिनेंस किसी भी बेसिस पे, सेक्युलरिज्म के कंसेप्ट में क्या है, रिलीजन के बेसिस पे स्टेट की डोमिनेंस को रोकना होगा। आ गया समझ में, एज सिंपल एज दैट. वो हो गया। अब जरूरी क्यों है देखो वो भी समझाता हूं। क्या होता है, जैसे in a country some religious groups are in majority and some religious groups are in minority. ये दिखती चीज है, आप कहीं भी चले जाइए, कंट्री को छोड़िए, आप स्टेट में चले जाइए, डिस्ट्रिक्ट में चले जाइए, या फिर आपकी क्लास में ही देख लो, आपकी क्लास में क्या होता है कि सारे बच्चे हैं, अब सारे बच्चों में से कुछ बच्चे मेजोरिटी रिलीजन को बिलोंग कर सकते हैं, ठीक है, कुछ बच्चे माइनॉरिटी रिलीजन को बिलोंग करते हैं। मेजोरिटी माइनॉरिटी क्या होता है? मेजोरिटी मतलब जिनकी संख्या ज्यादा हो, संख्या बल ज्यादा हो। संख्या बल ज्यादा होना मतलब क्या है, जैसे अगर एक एग्जांपल लेते हैं हम, तो इंडिया में अगर आप देखोगे प्रपोर्शन अलग अलग रिलीजन का, तो हिंदूज आर इन मेजोरिटी, ठीक है। फिर उसके बाद में जैसे दूसरे रिलीजन है, मुस्लिम्स हैं, ठीक, सिख हैं, तो वो लोग क्या है माइनॉरिटी में। क्यों? क्योंकि नंबर्स अगर देखें तो कम होते हैं, टोटल पॉपुलेशन में उनका शेयर जो है वो कम होता है। तो इस सेंस में क्या होता है हर कंट्री में, अब जैसे आप अमेरिका चले जाओगे तो अमेरिका में क्रिश्चियंस मेजोरिटी में मिल जाएंगे आपको, वहां पे हिंदूज माइनॉरिटी में मिल जाएंगे, मुस्लिम्स माइनॉरिटी में मिल जाएंगे। तो हर कंट्री में क्या होता है इस तरह से कुछ रिलीजन मेजोरिटी होते हैं, मेजोरिटी में होते हैं, और कुछ रिलीजन माइनॉरिटी में होते हैं। आगे सम, समझ में, सिंपल सी चीज है ये। तो अब क्या होता है, मेजोरिटी माइनॉरिटी एग्जिस्ट करती है, और उसी के चलते क्या होता है, अगर if majority religion got an access to power, अब क्या होता है कि जिसका रिलीजन मेजोरिटी में है, एग्जाम्पल जैसे अमेरिका में क्रिश्चियंस, इंडिया में हिंदूज, तो अगर मेजोरिटी रिलीजन को क्या मिल जाती है, पावर मिल जाती है। मेजोरिटी रिलीजन को अगर पावर मिल जाती है, then it may use the power and financial resources of state to discriminate against minority religion. देखो वो पावर से अगर क्या होता है, वो पावर किसके हाथ में लग गई, मेजोरिटी रिलीजन के हाथ में लग गई। तो मेजोरिटी रिलीजन क्या कर सकते हैं, तो मेजोरिटी रिलीजन माइनॉरिटी रिलीजन के अगेंस्ट में उस पावर का यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं, मानते हैं इस चीज को। तो उस सेंस में क्या है, अब क्या कंट्री आपकी डेमोक्रेटिक रहेगी, नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ लोग क्या कर रहे हैं, वो अपने आप को ऊपर बता रहे हैं, इक्वालिटी से ऊपर उठ गए। कौन? मेजोरिटी रिलीजन। और उनके पास में अगर स्टेट की पावर हो गई है, यहाँ पे सेपरेशन की बात कर रहे हैं ना हम, अगर सेपरेशन नहीं होगा तो रिलीजियस बेसिस पे अगर स्टेट के पास पावर पहुंच गई है, रिलीजियस बेसिस पे अगर स्टेट के पास पावर पहुंच गई तो स्टेट क्या करेगा, स्टेट डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है किसके साथ में, जो माइनॉरिटी रिलीजन है उनके साथ में। तो इस सेंस में अगर आपको प्रोटेक्शन देना है माइनॉरिटी रिलीजन को, तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले रिलीजन और स्टेट को अलग करना होगा। रिलीजन और स्टेट को अलग कर दोगे तो कोई भी मेजोरिटी रिलीजन स्टेट की पावर यूज करके माइनॉरिटीज को डरा धमका नहीं सकता है, माइनॉरिटीज के साथ में डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। तो ये पहला पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए कि क्यों सेपरेशन जरूरी है, ठीक। If state power is used with religious viewpoint, then it would lead to discrimination, coercion and even killing of the people of religion who is not in power. आगे समझ में, अगर ऐसे स्टेट की पावर किसके हाथ में लग गई, आ, ऐसे रिलीजियस व्यू पॉइंट वाले लोगों के हाथ में लग गई जो मेजोरिटी डोमिनेंस एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, तो उसके चलते बहुत ज्यादा दिक्कतें हो जाएगी, डिस्क्रिमिनेशन होगा, कोरिजन होगा। कोरिजन मतलब क्या होगा, एक तरह से आ, एक नेगेटिव सेंस में प्रेशर क्रिएट किया जाएगा लोगों के साथ में, डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन, कोरिजन, कोरिजन मतलब सिंपल सी चीज है कि आप जहां पे अनजस्ट तरीके से क्या कर रहे हो, लोगों को परेशान कर रहे हो, you are forcing somebody to do something एक तरह से, ठीक है, तो वो कोरिजन हो गया।
और लोगों की जानें भी जाएंगी। क्यों? क्योंकि मेजोरिटी रिलीजन क्या करेगा, डिस्क्रिमिनेट करेगा। Therefore it is important to separate the state and religion. तो इसीलिए जरूरी है कि आप क्या करो, स्टेट को और रिलीजन को दोनों को अलग कर दो। अलग कर दो मतलब कि सेपरेशन होना चाहिए कि सेक्युलर कंट्री में स्टेट अपना अलग काम संभाले, रिलीजन अपना अलग काम संभाले, दोनों एक दूसरे के मैटर में ना इंटरफेयर करें ना प्रमोट करें। तो उससे क्या होगा, उससे दोनों चीजें अपने अपने स्तर पे चलती रहेगी। अगर, अगर मान लो रिलीजन के बेसिस पे स्टेट यूज करने, करने लगे आपके यहाँ मेजोरिटी रिलीजन वाले लोग जो हैं वो क्योंकि मेजोरिटी में है तो वो स्टेट की पावर अपने हिसाब से यूज करेंगे, तो डिस्क्रिमिनेशन होना तय है। आगे समझ में? तो यही सारे पॉइंट्स हमने पहले पॉइंट में डिस्कस किए कि why it is important to separate religion from state. तो आपको आंसर सिंपल से क्या ध्यान रखना है, separation of religion from state power is required for a country to run democratically या फिर फंक्शन डेमोक्रेटिकली। क्लियर है कैसे, वो समझाया आपको। अब एक और चीज देखते हैं, क्या एक और चीज जो हमारी वो ये है कि separation also helps to protect the freedom of individual. मतलब कि जब आप क्या करते हो कि अलग-अलग कर देते हो रिलीजन को और स्टेट को, तो उससे इंडिविजुअल्स की फ्रीडम को भी बचाया जा सकता है। इंडिविजुअल फ्रीडम मतलब क्या है, जो हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, ध्यान करो, रिकॉल करो कि आपकी आजादी, आपकी आजादी किस सेंस में, अब फंडामेंटल राइट्स हमें बहुत सारी आजादी देते हैं, उसी में से एक आजादी ये भी हमारा एक फंडामेंटल राइट ये है कि individuals may wish to exit their religion, ठीक है, एम्ब्रेस अदर रिलीजन और want to interpret religious teachings differently. देखो इसमें तीन चीजें हैं। Exit their religion, exit their religion मतलब क्या है कि मान लीजिए आ, मैं एक हिंदू धर्म में पैदा होता हूं और मुझे बाद में ऐसा लगता है कि मुझे अपना धर्म छोड़ के किसी दूसरे धर्म को प्रेस करना चाहिए। जैसे मुझे ऐसा लगता है बुद्धिज्म बहुत अच्छा है, बी आर अंबेडकर ने क्या किया था, बी आर अंबेडकर जी ने यही किया था ना, उन्होंने हिंदू मतलब he was a Hindu, Hindu थे और फिर उन्हें अपनी मतलब अपने जीवन काल के एंड में लास्ट टाइम पे उन्हें ऐसा लगा कि उन्हें बुद्धिज्म ज्यादा इन्फ्लुएंसिंग लगता है तो उन्होंने बुद्धिज्म की तरफ शिफ्ट कर गए वो, ठीक। तो उसी तरह से एक इंसान क्या है, एक individual may wish to exit their religion, वो अपने रिलीजन को छोड़ के जाना चाह सकते हैं। He may want, he और she may want to embrace other religion. हो सकता है कि आप किसी दूसरे रिलीजन को एम्ब्रेस करते हो, किसी दूसरे रिलीजन को आप प्रेस करते हो, आपको दूसरा रिलीजन अच्छा लगता है, उसकी वैल्यूज अच्छी लगती हो, और you want to interpret religious teachings differently. और फिर क्या है, मान लो आप आप ही के धर्म की रिलीजियस टीचिंग्स जो हैं उन्हें एक अलग तरह से बताना चाहते हैं, उन्हें एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, ठीक है। तो individual individual to individual vary करती है चीजें। तो कैसे वेरी करती है कि इंडिविजुअल धर्म को लेकर क्या सोचता है, ये उसकी सोच है। अब यहां पे क्या होता है, अगर ये सेपरेशन नहीं होता है किसके बीच में, गवर्नमेंट के बीच में और रिलीजन के बीच में, स्टेट और रिलीजन के बीच में अगर सेपरेशन नहीं होता है तो हो सकता है कि स्टेट आपके ऊपर जबरदस्ती रिलीजन थोपे, ठीक है। तो उसके चलते क्या है, आपकी इंडिविजुअल फ्रीडम तो खत्म हो गई ना। एक एग्जांपल जैसे हम देखते हैं कि इफ हिंदू और अ मुस्लिम, कोई भी हो सकता है, if Hindu और a Muslim want to change the religion due to any reason, वो किसी भी कारण से क्या चाहते हैं, अपना धर्म बदलना चाहते हो, अपना धर्म बदलना चाहते हो मतलब वो चाहते हो कि अगर मान लीजिए जैसे हिंदूज है, हिंदूज किसी कारण से परेशान है, जैसे एग्जांपल हम लेते हैं कि हिंदुइज्म में पहले अनटचेबिलिटी का कंसेप्ट था कि जो लोअर कास्ट के लोग थे उनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता था, छुआछूत चलती थी। तो उस सेंस में क्या है, हिंदूज चाहते होंगे कि वो अपना धर्म बदलना चाहें अनटचेबिलिटी के कारण। वैसे ही मुस्लिम्स का अगर देखें तो ट्रिपल तलाक जो पहले था उसके चलते मुस्लिम्स को ऐसा लगता होगा कि नहीं यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन है, हमें ये धर्म पसंद नहीं है। तो क्या होता है कि इस सेंस में अब ये इंडिविजुअल फ्रीडम है कि वो उस धर्म में रहना चाहते हैं या फिर उस धर्म को एग्जिट करना चाहते हैं। ठीक है, ये एक एग्जाम्पल देखा हमने। लेकिन अगर इसी कंडीशन में अगर हम ये देखें कि but if the state power, ठीक है समझना इस चीज को, but if the state power were in the hands of those those Hindus और या Muslims who did not want to change your religion. देखो आपने तो चाह लिया कि आपको धर्म बदलना है, क्यों? क्योंकि आप इन चीजों से परेशान है, जैसे अनटचेबिलिटी से या फिर ट्रिपल तलाक से, ठीक। लेकिन अगर स्टेट पावर रिलीजियस ग्रुप्स के हाथ में होती, हमने सेपरेशन कर दिया वो बहुत अच्छी बात है, अगर सेपरेशन नहीं करते तो क्या होता वो मैं आपको बता रहा हूं। अगर सेपरेशन नहीं करते और स्टेट की जो पावर है, देश की जो पावर्स हैं, गवर्नमेंट के पास जो पावर रहती है, वो पावर किसी रिलीजियस ग्रुप के हाथ में होती है, चाहे वो हिंदू हो सकते चाहे वो मुस्लिम हो सकते थे, और उन्हें यह पसंद नहीं होता कि आप आपका धर्म बदलो, तो क्या आपके लिए आसान होता धर्म बदलना? ठीक है, would it be possible for you to practice freedom of religion? जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन की हम बात करते हैं, एक फंडामेंटल राइट, क्या वो पॉसिबल था? नहीं था पॉसिबल। क्यों? क्योंकि जब स्टेट की जो पावर थी वो रिलीजियस व्यू पॉइंट से गवर्न हो रही थी। अब जब रिलीजियस व्यू पॉइंट से गवर्न हो रही थी तो हो सकता है कि किसी को अनटचेबिलिटी अच्छी लगती हो, किसी को ट्रिपल तलाक वाला सिस्टम अच्छा लगता हो, और उस इंसान के पास पावर है अगर, तो वो क्या आपको आपकी इंडिविजुअल फ्रीडम जो है, आपकी जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, उसे प्रैक्टिस करने देता? नहीं देता ना। तो इस सेंस में क्या है कि अगर हमें फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल को इंश्योर करना है कि हाँ इंडिविजुअल्स के पास फ्रीडम हो रिलीजियस ग्राउंड्स पर, तो उसके लिए देयरफॉर सेपरेशन इज नेसेसरी. सेपरेशन की जरूरत तब पड़ती है हमें कि रिलीजन और स्टेट को अलग किया जाए। अब दो कारण समझे हमने, देखो क्या है, एक कारण यह है कि फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल को अगर इंश्योर करना है तो you are required to separate state and religion. और दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज हमने ये देखी है कि जो सेपरेशन है, separation between the religion and state power is required for a country to function democratically. अगर आपको डेमोक्रेटिक तरह से अपनी कंट्री को गवर्न करना है, डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स को, इक्वालिटी के प्रिंसिपल्स को, अगर इक्वालिटी के प्रिंसिपल्स पे कंट्री को गवर्न करना है तो आपको सेपरेट करना होगा किस किस को, रिलीजन को और स्टेट को। I hope the concept are clear. ठीक है, यही पॉइंट्स आपको आंसर में भी लिखना है, इस तरह से क्वेश्चन भी डायरेक्ट ही आना है। और क्या, what is the why it is most why it is important to separate religion from the state, question direct आएगा, कंटेंट आपके पास डायरेक्ट है, मार्क्स डायरेक्ट मिलेंगे, किसी चीज की चिंता ही नहीं है। ठीक है, तो हमने ये वाला टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक क्या लेंगे, इंडियन Secularism को समझेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको स्टार्टिंग वाले इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में बताया था कि इंडियन Secularism जो है उसे हम अलग कंसीडर करते हैं वर्ल्ड के दूसरे सेक्युलर कंट्रीज से। क्यों अलग कंसीडर करते हैं, ऐसा क्या अलग है, क्या होता है इंडियन Secularism, उस चीज को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।
कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे व्हाट इज इंडियन सेक्युलरिज्म। देखो, अभी तक सेक्युलरिज्म वाली पूरी कहानी समझ चुके हैं। सिंपल सी चीज है, आप सेपरेशन को इंश्योर करते हो किसके बीच में? रिलीजन और स्टेट के बीच में। ठीक है सर, समझ में आ गया सेक्युलरिज्म। तो अब इंडियन सेक्युलरिज्म में क्या खास है, या फिर कह सकते हैं कि इंडियन सेक्युलरिज्म को कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, कैसे ऑन ग्राउंड इंडियन सेक्युलरिज्म को हम हमारी कंट्री में इंप्लीमेंट करते हैं, क्या अलग बात है, वो सारी चीजें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। सिंपल सी चीजें, कुछ पॉइंटर्स हैं, उन्हें समझिएगा आप। इंडिया, ठीक है, इंडिया को एक सेक्युलर कंट्री बोलते हैं हम, ठीक है, India is a secular country, no doubt. हम सभी धर्मों को क्या करते हैं, टॉलरेट करते हैं, सभी धर्म हमारे यहाँ होते हैं। हम आ, मतलब गवर्नमेंट ऐसा नहीं कि किसी एक ही धर्म को प्रमोट करती है या फिर किसी एक धर्म के साथ डिस्क्रिमिनेशन करती है। All the religions are treated equally, हम सभी रिलीजन को इक्वली ट्रीट करते हैं। तो इंडिया एक सेक्युलर कंट्री हो गया इस सेंस में। अब to be a secular state the following objectives must be ensured. अब आप सेक्युलर सेक्युलर बोल तो रहे हैं, लेकिन एक सेक्युलर कंट्री के कुछ तो ट्रेंड होंगे ना, या फिर कह सकते हैं कुछ तो चीजें करनी होती होगी एक सेक्युलर कंट्री को। जी हाँ, मतलब अगर किसी भी कंट्री को अपने आप को सेक्युलर कंट्री कहना है तो they are required to follow the objectives. कौन से ऑब्जेक्टिव्स? तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स है। इन ऑब्जेक्टिव्स को समझिए, क्या है ऑब्जेक्टिव्स। पहला objective, that one religious community does not dominate another. दो चीजें हैं, one religious community does not dominate others, मतलब कि एक धर्म दूसरे धर्म के ऊपर डोमिनेट ना करे। एग्जाम्पल, जैसे अमेरिका का एग्जाम्पल है तो वहां पे क्रिश्चियंस मेजोरिटी में, तो ऐसा ना हो कि वहां के क्रिश्चियंस वहां के मुस्लिम्स के ऊपर क्या करें, डोमिनेट करे, वहां के हिंदूज के ऊपर डोमिनेट करे। ये इंश्योर करना होगा कंट्री को, तभी वो एक सेक्युलर कंट्री बन पाएगी। इंश्योर कैसे करोगे? तो आप ऐसे लॉ बनाइए, ठीक है, आप वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में लॉज रखिए जो क्या करें, जो ये इंश्योर करें कि एक धर्म दूसरे धर्म के ऊपर डोमिनेट ना करे। होता है ऐसा लॉज? आप मान लो ऐसा, अगर इंडिया में अगर आप ऐसी चीजें हैं तो बताइएगा, ऐसी चीजें नहीं होती ना कि एक धर्म को हम ज्यादा इंडिपेंडेंस दे दी या फिर एक, एक धर्म के लोगों को ज्यादा पावर दे दी और वो दूसरे धर्म के लोगों के ऊपर डोमिनेट कर सकते हैं, नहीं होगा ऐसा। तो सेक्युलर कंट्री को, अगर आपको आपकी कंट्री को सेक्युलर कहलाना है या फिर आप कहते हैं कि आपकी कंट्री सेक्युलर है, तो आपका पहला ऑब्जेक्टिव क्या है, आपको यह फुलफिल करना होगा that one religious community does not dominate over the another. Clear है? तो ये पहला ऑब्जेक्टिव है। अगर आप आपकी कंट्री को एक सेक्युलर कंट्री बनाना चाहते हैं या फिर आप आपकी कंट्री को एक सेक्युलर कंट्री कहते हैं तो you must fulfil these objective. फिर आते हैं अगला, तो that some members do not dominate the other member of the same religious community. ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। एक सेक्युलर कंट्री ये नहीं होती कि जो दो रिलीजन्स को आपस में लड़ने झगड़ना ना दे, बल्कि ये भी इंश्योर करे कि एक ही रिलीजन में डिस्क्रिमिनेशन ना हो। ये कैसे, वो समझाता हूं। देखो, some members of, some members do not dominate, ठीक है, the other members of the same religious community. Example लेते हैं हम। एग्जाम्पल जैसे क्या है, हिंदुइज्म। हिंदूज जो हैं, तो हिंदूज में क्या होता है कि हम देखते हैं कि ऐसा भी है कि कुछ हिंदूज अपने आप को अपर कास्ट कंसीडर करते हैं और कुछ लोअर कास्ट। तो अब जो अपर कास्ट हिंदूज होते हैं वो क्या करते हैं, वो डोमिनेट करने की कोशिश अगर करते हैं किसके ऊपर, लोअर कास्ट हिंदूज के ऊपर। किस ग्राउंड पे डोमिनेट करने की बात कर रहे हैं यहाँ पे, रिलीजन के बेसिस पर। ये बोलते हैं कि नहीं नहीं, धर्म में ऐसा लिखा है कि हम, आ, हम क्या कह सकते हैं, हम अपर कास्ट के लोग हैं तो हमें थोड़े ज्यादा राइट्स होंगे, या फिर जो लोअर कास्ट के लोग हैं तो उन्हें राइट्स नहीं होना चाहिए, वो अनटचेबल्स हैं। इस तरह से अगर डिस्क्रिमिनेशन होता है, इस तरह से अगर डोमिनेशन होता है, तो ये भी सेकुलर, सेकुलरिज्म के प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट में जाता है। तो दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या है, पहला ऑब्जेक्टिव तो आपने इंश्योर कर लिया कि एक रिलीजन दूसरे रिलीजन के ऊपर डोमिनेट ना करे, और दूसरे ऑब्जेक्टिव में आपको यह इंश्योर करना होता है कि सेम रिलीजन में, एक ही धर्म में ऐसा ना हो कि कुछ लोग, एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के ऊपर डोमिनेट कर रहा है। अपर कास्ट जैसे एग्जांपल देखिए अगर हिंदुइज्म में, तो अपर कास्ट लोअर कास्ट के ऊपर डोमिनेट ना करे। आया समझ में? तो यह भी इंश्योर करना होता है किसे, गवर्नमेंट को, क्या कि some members do not dominate the other members of the same religious community. Clear है? तो ये दूसरा ऑब्जेक्टिव हो गया। अब तीसरा ऑब्जेक्टिव समझते हैं। तीसरा ऑब्जेक्टिव क्या है? तीसरा ऑब्जेक्टिव यह है कि the state does not enforce any particular religion nor take away the religious freedom of individuals. तो अभी जो तीसरा ऑब्जेक्टिव फुलफिल करना है गवर्नमेंट को या फिर स्टेट को एक सेक्युलर कंट्री बनने के लिए, तो वो तीसरा ऑब्जेक्टिव ये है कि स्टेट खुद न्यूट्रल रहे। स्टेट खुद न्यूट्रल रहे मतलब क्या है कि state does not enforce any particular religion. ऐसा ना हो कि स्टेट बोल रहा है कि नहीं नहीं, गवर्नमेंट बोल रही है कि आपको यही धर्म फॉलो करना पड़ेगा, तो अगर गवर्नमेंट किसी एक धर्म को सपोर्ट करेगी तो वो क्या सेक्युलरिज्म कहलाएगा? नहीं, तो वो कंट्री एक सेक्युलर कंट्री नहीं कहलाएगा। आगे समझ में? तो ये तीसरा पॉइंट है कि state does not enforce any particular religion, किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन को स्टेट ना थोपे लोगों के ऊपर। लोगों के पास में इंडिपेंडेंस होना चाहिए कि वो किस धर्म को फॉलो करना चाहते हैं, वो किस धर्म के साथ जाना चाहते हैं। वहां पर गवर्नमेंट आपके साथ जोर जबरदस्ती ना करें, गवर्नमेंट आपके ऊपर जबरदस्ती किसी भी प्रकार का धर्म या फिर धार्मिक रीतियों को ना थोपा जाए। क्लियर है? तो ये तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं। I hope तीनों ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हो गए। किस चीज के ऑब्जेक्टिव पढ़े हमने? ये ये हमने ऑब्जेक्टिव पढ़े हैं कि एक सेक्युलर कंट्री कहलाने के लिए आपको क्या करना होता है। टॉपिक से भटकना नहीं है, सेक्युलरिज्म पढ़ रहे हैं तो सेक्युलरिज्म के पर्सपेक्टिव से देखना है। ये सेक्युलरिज्म का तीन ऑब्जेक्टिव्स हैं कि अगर एक कंट्री अपने आप को सेक्युलर कंट्री बोलता है या फिर एक, एक कंट्री अपने आप को सेक्युलर कंट्री बनाना चाहता है तो उसे क्या करना होगा, what that country is required to do, these are some of the objectives. ठीक है, अब टॉपिक क्या था हमारा? टॉपिक था इंडियन सेक्युलरिज्म। तो ठीक है, आपने ये बता दिया कि एक सेक्युलर कंट्री होने के लिए क्या ऑब्जेक्टिव होते हैं। अब इंडिया में इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कैसे किया जाता है, या फिर कह सकते हैं कि इन ऑब्जेक्टिव्स को इंश्योर करने के लिए, ये इंश्योर करने के लिए कि ये सारे ऑब्जेक्टिव्स इंडिया में सही तरह से इंप्लीमेंट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, इंडियन सेक्युलरिज्म कैसे प्रैक्टिस करता है, या फिर कह सकते हैं इंडियन गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी क्या होती है, पॉलिसी क्या होती है ताकि इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव किया जा सके। तो वो स्ट्रेटेजी समझते हैं हम। Indian government works in various ways to prevent the above domination और to achieve its secular objective. मतलब ये जो इस प्रकार के डोमिनेशन की बात की गई है कि एक रिलीजन दूसरे के ऊपर ना डोमिनेट करें, एक ही रिलीजन के लोग कुछ लोग कुछ और लोगों के ऊपर डोमिनेट ना करें, या फिर स्टेट जबरदस्ती किसी को, को कोई सा रिलीजन एनफोर्स ना करें, तो इस डोमिनेशन को रोकने के लिए या फिर कह सकते हैं कि सेक्युलर ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट तीन स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट करती है। ये तीनों स्ट्रेटेजीज बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली स्ट्रेटेजी क्या है? Strategy of distancing itself from religion. ये इंपॉर्टेंट चीज है। स्कूल में लाइन बनाई है आप लोगों ने सुबह प्रेयर में, ठीक है, आ, हम वन हैंड डिस्टेंस लेते हैं, सभी लोग लेते हैं, बड़ा मजा आता है वन हैंड डिस्टेंस लेने में। तो वही चीज यहां पे बताई गई है क्या कि रिलीजन से स्टेट अपने आप को डिस्टेंस कर लेता है। मतलब कि पहली स्ट्रेटेजी है strategy of distancing itself from state, religion itself मतलब क्या है, स्टेट हो गया यहाँ पे। तो गवर्नमेंट क्या करती है, इक्वल डिस्टेंस ले लेती है, वन हैंड डिस्टेंस ले लेती है किससे, सारे रिलीजन से। ऐसा नहीं है कि किसी रिलीजन के बहुत पास हो जाती है गवर्नमेंट कि हाँ ये रिलीजन तो मेरा अपना रिलीजन है इसको मैं सपोर्ट करूंगी और ये रिलीजन मेरा नहीं है इसके लिए सपोर्ट नहीं करूंगी, ऐसा नहीं है। स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि state maintains a equal distance from all religions. तो ये पहली स्ट्रेटेजी है, ये पहली स्ट्रेटेजी है। देखो क्या होता है, अगर आप किसी भी एक रिलीजन के पास जाओगे तो दिखती बात है कि दूसरा रिलीजन क्या हो जाएगा, अपने आप आपसे नाराज हो जाएगा। तो सबसे बढ़िया पॉलिसी है कि सारे रिलीजन से आप इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करके रखो। तो ये पहली स्ट्रेटेजी है जिसके थ्रू, जिसके थ्रू इंडियन गवर्नमेंट जो है या फिर कह सकते हैं India as a state in objectives को अचीव करने की कोशिश करता है, इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर रहा है। आगे समझ में पहली स्ट्रेटेजी। अभी हम सारी स्ट्रेटेजीज को इन डेप्थ पढ़ेंगे तो ये आपको इन जनरल में बता दे रहा हूं, ठीक है, क्योंकि आपको अलग-अलग हेडिंग्स में दिया है, हम अलग-अलग हेडिंग्स से समझेंगे। Strategy of distancing itself from religion, ये पहली स्ट्रेटेजी हो गई है। दूसरी स्ट्रेटेजी क्या है, स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। इसके पहले एक मेरी बात सुनो, इंपॉर्टेंट क्या है, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा। डायरेक्ट क्वेश्चन क्या बनेगा, how Indian secularism is being practised, what are the various strategies which are being adopted under Indian secularism. Question आया समझ में, तो उस क्वेश्चन का कंटेंट क्या जाना है, तो वो डायरेक्ट आंसर जाएगा ऐसे। तो ये तीन स्ट्रेटेजीज है, इन तीनों स्ट्रेटेजीज को एक्सप्लेन कर दो, कंप्लीट हो जाएगा। तीनों स्ट्रेटेजीज को हम अभी एक्सप्लेन करेंगे, पहले आपको इन जनरल टॉपिक्स बता देते हैं। तो पहली स्ट्रेटेजी आ गई समझ में। दूसरी स्ट्रेटेजी समझो, स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। ये क्या चीज है? नॉन इंटरफेरेंस मतलब क्या है कि हमने देखा था separation of religion from state, धर्म को और स्टेट को दोनों को अलग-अलग रखना है आपको। तो ये स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस उसी चीज पर बेस्ड है। मतलब गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगी किसके मैटर्स में, रिलीजियस मैटर्स में। जैसे आपको किस कलर का झंडा बनाना है, आपका रिलीजियस फ्लैग की बात करें, आपको कैसा टीका लगाना है, आपको आ, कैसे नमाज पढ़ना है, ये सारी चीजों की आजादी दे के रखी गवर्नमेंट ने आपको। आपको बस ये ध्यान रखना होगा कि लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब ना करो। तो ये होता है स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस, मतलब गवर्नमेंट रिलीजियस मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेगी ताकि लोगों को अपनी रिलीजियस इंडिपेंडेंस एंजॉय करने का मौका मिले। ठीक है, अब आता है तीसरा स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन। देखो ये दोनों आपस में एक दूसरे को कंट्राडिक्ट करती है, मतलब नॉन इंटरफेरेंस और इंटरवेंशन दोनों अपोजिट है एक दूसरे का। कैसे, वो मैं समझाता हूं। तो स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस ये बोलती कि गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगी, और स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन ये बोलती कि गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी। अब कब करेगी, क्यों करेगी, तो ये सारी चीजें आपको मैं जब इनडेप्थ समझाऊंगा तो क्लियर होते चले जाएगी। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि इन तीनों पार्ट्स को आप देखो तो आपको ये पॉइंट समझ में आ जाएंगे कि अच्छा स्ट्रेटेजी ये कैसे प्रैक्टिस की जाती है, ये वाली स्ट्रेटेजी कैसे प्रैक्टिस की जाती है और ये वाली स्ट्रेटेजी कैसे प्रैक्टिस की जाती है। आई होप चीजें क्लियर हैं। तो इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। अब हम इनडेप्थ सारी एक एक स्ट्रेटेजीज को समझते चलेंगे। तो व्हाट इज इंडियन सेकुलरिज्म, तो इंडियन सेकुलरिज्म मतलब सेकुलरिज्म के ऑब्जेक्टिव्स, व्हाट, इस पे छोटा क्वेश्चन है, कैसा भी आ सकता है। What are the objectives which a country is required to fulfil to be to be called as a secular country, तो ये ऑब्जेक्टिव्स है। और दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज ये है कि क्या स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट की जाती है, तो ये तीन स्ट्रेटेजीज है, अभी अब इन्हें हम समझेंगे। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Indian secularism, strategy of distancing itself from religion. जरा पिछले वीडियो को रिकॉल कीजिए। पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था, इंडियन सेकुलरिज्म के बारे में कुछ बताया था, कुछ ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बताया था। अब हमने ऑब्जेक्टिव्स डिस्कस कर लिए, तो फिर हमने ये भी पढ़ा था कि इंडियन गवर्नमेंट क्या स्ट्रेटेजीज को अडॉप्ट करती है इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। To be a secular country what strategies are being adopted by India. ठीक है, तो अब हम क्या करने वाले हैं, उन सभी स्ट्रेटेजीज को, तीन स्ट्रेटेजी बताई थी, तीनों स्ट्रेटेजीज को एक एक कर कर पढ़ते चलेंगे। तो ये पहली स्ट्रेटेजी तो हमारी कौन सी strategy, strategy of distancing itself from religion, अपने आप को धर्म से अलग करने की जो स्ट्रेटेजी है वो पहली स्ट्रेटेजी है। क्या है ये चीज? Indian state, Indian state is not ruled by any religious group and not does it support any one religion. ये क्या बताना चाह रहे हैं कि जैसे आप इंडियन स्टेट को देखोगे तो इंडियन जो पूरा स्ट्रक्चर इंडियन इंस्टीट्यूशंस का, गवर्नमेंट है, ये सारी चीजें हमारी, तो वो क्या करती है, ऐसा नहीं कि कोई एक रिलीजन जो है वो देश चला रहा है, ठीक है, देश को कौन चलाता है, देश को गवर्नमेंट ऑफिसर्स चलाते हैं। और बीइंग अ सेकुलर कंट्री हमारी गवर्नमेंट में, हमारे स्टेट में और हमारे रिलीजन्स में डिफरेंस है, सेपरेशन होता है, ठीक है। तो उस सेंस में हम ये कह सकते हैं कि कोई रिलीजियस ग्रुप डोमिनेट नहीं करता है और ना ही गवर्नमेंट किसी एक रिलीजियस ग्रुप को सपोर्ट करती है, ठीक है, not does it support any one religion. तो इस सेंस में हम क्या देखते हैं, इस सेंस में हम ये देखते हैं कि यहां पे डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है। किसने डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है? स्टेट ने रिलीजन से डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है। देयरफॉर गवर्नमेंट स्पेस, अभी डिस्टेंस मेंटेन कैसे किया है, यहां तो बोल दिया आपने तो थ्योरी पार्ट हो गया, इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट कैसे किया जाता है, ग्राउंड लेवल पे इस चीज को उतारा कैसे जाता है, तो ग्राउंड लेवल पे गवर्नमेंट कैसे उतारती है। Therefore government space like law courts, police stations, government schools and office are not suppose to display और प्रमोट एनी वन रिलीजन। तो इस चीज को प्रैक्टिस ऐसे किया जाता है, जो डिस्टेंस मेंटेन करने की बात की जा रही है वो डिस्टेंस मेंटेन किया जाता है कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस जितने भी होते हैं, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स या फिर कह सकते हैं गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जितनी भी होती है, जैसे कोर्ट्स हो गया, पुलिस स्टेशन हो गए, सब गवर्नमेंट का है ना, गवर्नमेंट स्कूल्स हो गए, ऑफिसेज हो गए, तो यहां पर किसी भी प्रकार से किसी भी एक रिलीजन को ना तो सपोर्ट किया जाता है ना प्रमोट किया जाता है, ठीक है। वहां पे मतलब ऐसा नहीं है कि रिलीजियस भगवान की देवी देवताओं की फोटो लगाई है या फिर किसी भी एक स्पेसिफिक रिलीजन के कुछ सिंबल्स को लगाया है, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में रिलीजियस न्यूट्रलिटी मिलेगी आपको। गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में किसकी फोटो मिलेगी? हमारे नेशनलिस्ट लीडर की मिलेंगी। जो नेशनलिस्ट लीडर हिंदू भी थे, मुस्लिम भी थे, सिख भी थे, क्रिश्चियंस भी थे, सभी थे ना। तो उस सेंस में क्या है कि गवर्नमेंट में रिलीजन को प्रमोट नहीं किया जाता गवर्नमेंट के द्वारा। और ऐसा क्यों करती है government? To maintain equal distance from all religion, ताकि सभी धर्मों से इक्वल डिस्टेंस मेंटेन किया जा सके। सभी धर्मों को हम एक जैसा मानते हैं और इसीलिए हम किसी धर्म को ऊपर नहीं मानते, सारे धर्म हमारे बराबर होते हैं। ये गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी होती है। इस चीज को और बेहतर अगर समझना है तो इसको हम एक स्टोरी से रिलेट करते हैं जो आपकी बुक में दी है। अभी देखो क्या है, आपको ये हो सकता है कि विजिबल ना हो, छोटे फॉन्ट्स रहते हैं ना बहुत ज्यादा, तो आप क्या करो, आप आपकी बुक में भी ये स्टोरी दी है, वहां से निकाल के देख सकते हो। तो स्टोरी का क्रक्स समझ में आना चाहिए, मैं आपको समझा दूंगा कि स्टोरी है किस बारे में। क्या होता है कि एक गवर्नमेंट स्कूल है, कहां पर? सीमापुर में। तो वो गवर्नमेंट स्कूल में देखो, इन पे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ये आपको सिर्फ बेहतर तरीके से समझाने के लिए बताता हूं मैं, ताकि आपको एक इन डेप्थ पर्सपेक्टिव मिल जाए। अच्छा, स्टोरी के माध्यम से हम एग्जांपल्स के थ्रू समझते हैं तो चीजें जल्दी रिलेट होकर पाते हैं, तो इसीलिए बताते हैं, ठीक है। तो जैसे गवर्नमेंट स्कूल जो है कहां पे? सीमापुर में। तो ये गवर्नमेंट स्कूल में क्या होता है कि जो वहां के स्टूडेंट्स हैं आप ही लोगों की तरह, तो वो क्या चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि रिलीजियस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाए स्कूल में। अब वो रिलीजियस फेस्टिवल कुछ भी हो सकता है, मेंशन नहीं किया है, मतलब हो सकता है वो होली मनाना चाह रहे हो, दिवाली मनाना चाह रहे हो, ईद मनाना चाह रहे हो, गुरु नानक जयंती सेलिब्रेट करना चाह रहे हो, या फिर क्रिसमस सेलिब्रेट करना चाह रहे हो, वो किसी भी रिलीजियस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करना चाह सकते हैं। तो वो क्या करते हैं, अब ऐसा तो नहीं है कि बच्चे अपने मन से ही कर लेंगे, टीचर के पास तो जाना पड़ेगा ना। तो बच्चे टीचर के पास गए, ठीक है, ये बच्चे हैं, ये टीचर हैं, तो अब बच्चे टीचर के पास जाते हैं टीचर से बोलते हैं कि सर एक बड़ा रिलीजियस फेस्टिवल आ रहा है और अभी तक हमने आज तक स्कूल में सेलिब्रेट नहीं किया उस फेस्टिवल को, तो हम लोग चाह रहे हैं कि इस बार हम स्कूल में सेलिब्रेट करें। बच्चों ने अपनी डिमांड रख दी, किसके सामने? टीचर के सामने, जैसे कि रखते हैं बच्चे। तो अब बच्चों ने अपनी डिमांड रखी टीचर के सामने, टीचर क्या रिप्लाई देते हैं? टीचर ये बताते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है। टीचर बोलते हैं I am afraid that isn't possible Rekha. तो लड़की जो थी उसका नाम था रेखा, ठीक है। तो वो बच्चे सोचते हो कि टीचर ऐसा मना क्यों बोल रहे हैं, फिर टीचर एक्सप्लेनेशन देते हैं। वो क्या बोलते हैं कि ये गवर्नमेंट स्कूल है और गवर्नमेंट स्कूल में हम किसी एक रिलीजन को वो नहीं दे सकते, इंपॉर्टेंस नहीं दे सकते, या फिर किसी एक रिलीजन के फेस्टिवल को सपोर्ट नहीं, सेलिब्रेट नहीं कर सकते, सपोर्ट नहीं कर सकते। यहाँ पे आपके मन में एक डाउट आया होगा, मैं समझ गया हूं, दो मिनट रुकिएगा लेकिन। तो वो बोलते हैं कि प्राइवेट स्कूल ये सारी चीजें कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल जो है तो government school don't celebrate any religious festival in school premises. तो जो स्कूल प्रीमिसेस होता है, जो बिल्डिंग्स होती है, इंस्टीट्यूशंस होती है, जो एरिया होता है, तो स्कूल प्रीमिसेस में हम किसी भी प्रकार से किसी भी एक रिलीजन को के फेस्टिवल्स को, किसी भी एक रिलीजन की आ, कह सकते हैं वैल्यूज को चेरिश नहीं कर सकते, सेलिब्रेट नहीं कर सकते हैं। Most religious festivals are public holidays. तो अधिकतर आप देखते हैं कि रिलीजियस फेस्टिवल्स पे क्या कर दिया जाता है, पब्लिक हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया जाता है गवर्नमेंट और गवर्नमेंट रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस में, ठीक है। तो इस तरह से टीचर इन शॉर्ट अगर समझाएं तो क्या बोल देते हैं, मना बोल देते कि नहीं हम नहीं सेलिब्रेट कर सकते हैं। अभी आपके मन में डाउट आया होगा, अच्छा एक किसी एक को नहीं कर सकते हैं तो सबको करो, आया ना डाउट? तो एक आंसर मैं आपको देता हूं, क्या है कि गवर्नमेंट मान लो अगर सबको करना स्टार्ट कर देती है तो क्या होगा कि सबको कर रहे हैं, लेकिन फिर हो सकता है कि कोई एक रिलीजियस कम्युनिटी के लोग ऐसा बोलते हैं कि नहीं नहीं आपने दिवाली बहुत अच्छे तरीके से बनाई थी, आपने क्रिसमस अच्छी तरह से नहीं बनाया। कोई बोल सकता है कि आपने ईद बहुत अच्छे तरीके से बनाई थी, आपने गुरु नानक जयंती को उतनी अच्छे तरीके से सेलिब्रेट नहीं किया। तो क्या है कि आप सेलिब्रेट करो और ऊपर से फिर क्या है लोग आ, सवाल जवाब करने लगेंगे, या फिर एक तरह से वही रहता है ना कि इक्वलिटी वाली बात आ जाएगी। तो इससे अच्छा क्या है कि ना तो हम सेलिब्रेट करें, ना किसी प्रकार के कोई क्वेश्चंस उठेंगे, और ना हम किसी मतलब ऐसा दिखेगा भी नहीं कि हम किसी एक रिलीजन को प्रमोट कर रहे हैं। तो strategy of distancing itself from religion यही बोलती है कि हम सारे रिलीजन्स की रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन हम सारे रिलीजन से दूर हैं, अपना अपना करते रहो रिलीजन्स बढ़िया, ठीक है, गवर्नमेंट को उससे कोई मतलब नहीं रहता है। तो ये पहली स्ट्रेटेजी हो गई कि इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करके रखना। क्लियर? इस स्टोरी को देखने के बाद, समझने के बाद आपको क्लियर आ गया होगा कि क्या हुआ यहाँ पे। अब ये बच्चे बच्चे बात करते हैं फिर आपस में क्या कि चलो ठीक है हम घर पे ही सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है, स्कूल के बाहर तो कर ही सकते हैं ना, अपने घर में तो आप आपकी रिलीजियस प्रैक्टिसेस जो भी होती है, आपके जो भी फेस्टिवल्स होते हैं उन्हें आप सेलिब्रेट करते ही हैं। तो अंडरस्टैंड थ्रू दिस स्टोरी, इस स्टोरी के थ्रू आप इस स्ट्रेटेजी को समझने की कोशिश करो। देखो कि इफ द स्कूल सेलिब्रेट्स, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल था, if the school celebrates the religious festival then it would have been a violation of the government's policy of treating all religion equally. अब गवर्नमेंट हर रिलीजन को इक्वली ट्रीट करने की बात करती है, और अगर वो रिलीजियस फेस्टिवल्स को क्या करती है, सेलिब्रेट करती है, तो वो अपनी ही पॉलिसी को क्या कर देगी, वायलेट कर देगी। सवाल ये वही है कि सारे रिलीजन को भी अगर सेलिब्रेट करेगी तो भी बात ये आएगी कि कोई बोलेगा हमारे रिलीजन को इतनी अच्छी तरह से सेलिब्रेट नहीं किया गया, कोई बोलेगा हमारे रिलीजन को बहुत अच्छी तरह से सेलिब्रेट किया गया था, तो वही दिक्कतें रहेंगी। तो इसके चलते क्या है कि डिस्टेंस मेंटेन करके रख लो। तो ये पहली स्ट्रेटेजी हो गई है। अब दूसरी स्ट्रेटेजी क्या थी जरा रिकॉल करो आप लोग, मैं दो मिनट खड़ा हो जाता हूं। दूसरी स्ट्रेटेजी हमारी सिंपल सी थी क्या, कि स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। तो अब हम वही समझने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Indian secularism, strategy of non interference. दूसरी स्ट्रेटेजी है। पहली स्ट्रेटेजी कौन सी थी, हमने देखा था strategy of distancing itself from religion, जो हम डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियो में। अब इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। तो ये दूसरी स्ट्रेटेजी है जिसके थ्रू हम हमारे सेक्युलर ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करते हैं। देखो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है अगर what are the various strategies which Indian government adopts to promote या फिर to achieve its secular objective, तो आपको तीनों स्ट्रेटेजी लिखना है, एक्सप्लेन भी करना है। अगर सिर्फ स्पेसिफिक क्वेश्चन आता है explain the strategy of non interference, ठीक है, ऑफ इंडियन सेक्युलरिज्म, तो आपको ये पूरा समझाना है। तो जैसा क्वेश्चन आएगा वैसा आंसर जाना चाहिए, इस चीज पे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब अगर हम देखते हैं कि what do you understand by with the heading, तो अगर आप हेडिंग को देखो, सिर्फ हेडिंग में क्या शब्द आता है, नॉन इंटरफेरेंस। सुना है, पहले भी सुना है। नॉन इंटरफेरेंस का मतलब क्या हो रहा है कि आप इंटरफेयर नहीं कर रहे हो। किस चीज में इंटरफेयर नहीं कर रहे हो? रिलीजियस मैटर्स में इंटरफेयर नहीं कर रहे हो। रिलीजियस मैटर्स क्या होते हैं? रिलीजियस मैटर्स मतलब ये होते हैं कि जैसे अगर कोई आ, किसी कलर के कपड़े पहनना चाहता है उसके धर्म के हिसाब से, तो आप उसे रोकोगे नहीं। आप कोई किसी कलर का टीका लगाना चाहता है तो आप उसे रोकोगे नहीं। आप किसी प्रकार की आ, कोई इंसान है जो किसी प्रकार की प्रैक्टिसेस करना चाहता है, किसी प्रकार की प्रैक्टिसेस करना चाहता है, मतलब वो बियर्ड रखना चाहता है या फिर वो मुस्टैचेस रखना चाहता है, वो जो भी करना चाहे, तो आप उसको क्या करोगे, रोकोगे नहीं, आप उसे करने दोगे उसके धर्म के नाम पे। क्यों? क्योंकि उसको उससे उसके सेंटिमेंट्स जुड़े हुए हैं, उसके रिलीजियस फीलिंग्स जुड़े हुए हैं। आगे समझ में? तो उन रिलीजियस फीलिंग्स, उन रिलीजियस प्रैक्टिसेस के साथ में इंटरफेरेंस नहीं करना, सिंपल सी भाषा में यही होता है स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। अब इसे समझते हैं हम, देखो क्या है। तो non interference in the religious matters, तो जो भी धर्म और धर्म से जुड़े मामले होते हैं उसमें इंटरवीन नहीं करता, उसमें इंटरफेयर नहीं करता है। कौन इंटरवीन नहीं करता है, कौन इंटरफेयर नहीं करता है? गवर्नमेंट, या फिर कह सकते हैं स्टेट इंटरवीन नहीं करता है। क्यों नहीं करता और कैसे नहीं करता है, ये एक सवाल आता है बड़ा। तो क्यों नहीं करता, कैसे नहीं करता, वो मैं अब आपको समझाता हूं। देखो, in order to respect the sentiment of all religions, हम क्या बोलते हैं, जैसे हमने पिछली स्ट्रेटेजी देखी थी distancing itself from all religion, तो वैसे ही हम सभी रिलीजन को इक्वली ट्रीट भी करते हैं, ऐसा नहीं है सारे रिलीजन हमारे लिए क्या होते हैं, समान नजरों से देखे जाते हैं। तो उसके चलते क्या है कि हम सभी रिलीजन्स के सेंटिमेंट्स जो हैं उन्हें क्या करते हैं, उन्हें रिस्पेक्ट करते हैं। रिस्पेक्ट करते हैं, कैसे रिस्पेक्ट करते हैं वो मैं आपको बताता हूं। तो हम रिस्पेक्ट ऐसे करते हैं कि state usually not interfere with religious practices. देखो यहाँ पे यूजुअली लिखा है, इस शब्द की अपने आप में एक सिग्निफिकेंस है, बताऊंगा अभी आगे मैं। तो क्या होता है, तो स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस में जो स्टेट होता है तो वह सारे रिलीजन, रिलीजन्स की सेंटिमेंट्स को रिस्पेक्ट करने के नाम पे किसी भी रिलीजन के साथ में, किसी भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस में इंटरफेयर नहीं करता है। तो ये स्ट्रेटेजी होती है। In order to respect the sentiments of all religions, state usually not interfere with religious practices. जैसे, जैसे हम देखेंगे in this regard state makes certain exceptions for particular religious communities. Particular religious communities के लिए कुछ एक्सेप्शंस भी बना दिए जाते हैं। एक एग्जांपल जैसे इन जनरल अगर हम यहाँ पे लें तो क्या होता है कि हर धर्म के लोगों की एक अलग-अलग पहचान होती है या फिर सिंबल होती है। जैसे हम देखें हिंदूज जो हैं, तो हिंदूज को क्या रहता है, हिंदूज को यह रहता है कि वो टीका लगाना चाहते हैं, तो स्टेट ऐसा नहीं है कि टीका जाके मिटाएगा लोगों का, ठीक है, वो क्या है, आजादी उस चीज की, आप टीका लगा सकते हो। जैसे मुस्लिम्स हैं तो उनकी प्रैक्टिस होगी कि वो बियर्ड रखना चाहते हैं, ठीक, तो ऐसा नहीं कि उनकी बियर्ड काट दी जाएगी, उन्हें उस चीज को, उस प्रैक्टिस को करने की परमिशन है। तो इस तरह से क्या है, और स्टेट उस स्टेट को उससे कोई लेना देना ही नहीं है, तो स्टेट इंटरफेयर नहीं करता है। अब कहीं कहीं पे क्या होता है, कहीं कहीं पे लॉज पे बात आ जाती है। लॉज पे कैसे बात आ जाती है वो मैं आपको एक स्टोरी से समझाता हूं। तो गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ एक्सेप्शंस भी बना देती है कि हाँ ठीक है, आपकी ये रिलीजियस प्रैक्टिस है तो आपके लिए एक्सेप्शन बना दिया जाएगा पर्टिकुलर रिलीजियस कम्युनिटी के लिए। एग्जाम्पल देखो, तो एग्जाम्पल सबसे अच्छा एग्जाम्पल ये एक स्टोरी के थ्रू हम समझते हैं। ये वाला एग्जाम्पल क्या होता है यहाँ पे, ये स्टोरी मैं समझाता हूँ, आपकी बुक में दी है सारी स्टोरीज, मैं समझाते चलता हूँ आपको। तो a group of friends who have recently bought scooters are meeting to go for a ride together. नई नई गाड़ी खरीदी है, बढ़िया घूमने जाएंगे अब दोनों दोस्त, ठीक है। तो दोनों दोस्तों ने क्या नई स्कूटर खरीदी, तो वो घूमने निकल रहे हैं। अब घूमने निकल रहे हैं तो एक दोस्त दूसरे दोस्त से ये बोलता है कि मतलब ये परमजीत है, ठीक है, ये सिख है, तो ये जो फ्रेंड है, ये जो ब्लैक जैकेट में, तो ये क्या बोलते हैं अपने फ्रेंड से कि परमजीत मुझे लगता है कि तुमने हेलमेट रख लिया है लेकिन तुम्हारे पास हेलमेट तो दिख नहीं रहा है, और आपको पता है कि अगर दिल्ली में, मतलब दिल्ली की कहानी बता रहे हैं, ठीक है, कि आप हेलमेट नहीं पहनोगे तो पॉल्यूशन लगेगा बहुत ज्यादा, वो तो है ही है, उसी के साथ साथ में क्या है, उसी के साथ साथ में आपको फाइन भी लग जाएगा। तो why aren't you wearing a helmet, तो उन्होंने बोला कि आप हेलमेट क्यों नहीं पहन रहे इस तरीके से। तो परमजीत क्या बोलते हैं, परमजीत बोलते हैं don't worry I will not be fined. तो परमजीत बोलते हैं टेंशन मतलब मुझे फाइन नहीं लगेगा, ठीक है। अब ये पूछते हैं कि आपको फाइन क्यों नहीं लगेगा, ठीक है परमजीत तुम्हें फाइन क्यों नहीं लगेगा, हेलमेट मैं नहीं पहनूंगा तो मुझे तो फाइन लग जाएगा। तो परमजीत क्या बोलते हैं कि हमारी रिलीजियस प्रैक्टिस है क्या, ये पगड़ी पहनना, ठीक है। पगड़ी पहनना हमारी रिलीजियस प्रैक्टिस है, जैसे आपने सिख, अ, सिख कम्युनिटी के लोगों को देखा होगा, वो सिर पे पगड़ी पहनते हैं, टर्बन। तो हमारी रिलीजियस प्रैक्टिस है, और इस रिलीजियस प्रैक्टिस के चलते क्या है कि गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी देखो, रिलेट करो, गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी क्या होती है नॉन इंटरफेरेंस की। तो गवर्नमेंट ने एक्सेप्शन देके रखा है कि for Sikh wearing a pagdi is very important part of our religion, the government can not force me to wear helmet. और अगर मैं पगड़ी पहनूंगा तो इसके ऊपर हेलमेट, ऐसा तो नहीं है कि इतना बड़ा हेलमेट आएगा, तो इसीलिए गवर्नमेंट मुझे फोर्स नहीं कर सकती कि मैं हेलमेट पहनूं, ठीक है, ये मेरी रिलीजियस प्रैक्टिस है। तो what do you understand in context of the strategy of non interference? Non interference वाली स्ट्रेटेजी से आपको क्या समझ में आएगा यहाँ पे कि अब क्योंकि ये रिलीजियस प्रैक्टिस है तो गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं कर रही है, गवर्नमेंट ने बोल दिया ठीक है अब आप आपकी रिलीजियस प्रैक्टिस को फॉलो कर रहे हो, तो आपके लिए यहाँ पे जो हमने ये वाली लाइन देखी थी क्या कि government, uh, in this regard state make certain exception for particular religious community, तो इस तरह से एक्सेप्शन दे देती है। जैसे क्या है कि आप देखेंगे कि सिख कम्युनिटी के लोगों को, अ, जो कटार होती है छोटी सी, जो एक तरह से तलवार जैसे रहती है छोटी सी, वो लेके चलने की भी आजादी होती है, तो ऐसे एक्सेप्शंस दिए जाते हैं। क्यों? In the name of religious practices. आगे समझ में, तो गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करती, गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करती है रिलीजियस मैटर्स में। तो ये पहली चीज हो गई, मतलब स्ट्रेटेजी दूसरी, और दूसरी स्ट्रेटेजी मैंने आपको ये चीज बताई है। अच्छा, यहां पर एक सवाल आना चाहिए आप लोगों के मन में, नहीं आया तो मैं डाल देता हूं सवाल। तो can I do anything in the name of religious practices and government will not interfere? हमने देखा कि गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी है नॉन इंटरफेरेंस की, आप धर्म के नाम पे कुछ भी कर रहे हैं तो आप कुछ भी कर सकते हैं क्या, ठीक है, और गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करेगी। जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में अगर देखें कि sacrifice human beings in the name of religion, आप बोलोगे कि, अ, हमारे रिलीजन में लिखा गया है कि, अ, क्या कहते हैं कि इस इंसान की बलि देने से आपको इस चीज की प्राप्ति हो जाएगी, तो क्या आप इंसानों की बलि दे दोगे, ह्यूमन बींग्स को सेक्रीफाइस कर दोगे क्या धर्म के नाम पे? तो जी नहीं, ठीक है। ये अगर आपके मन में ऐसा डाउट होगी स्ट्रेटेजी गवर्नमेंट की होती है नॉन इंटरफेरेंस की, तो हम कुछ भी करें गवर्नमेंट तो इंटरफेयर नहीं करेगी, गवर्नमेंट इंटरवीन नहीं करेगी, तो ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट इंटरवीन भी करती है। ये नॉन इंटरफेरेंस की जो स्ट्रेटेजी है ये परमानेंट नहीं है, गवर्नमेंट इंटरवीन भी करती है। तो अगली स्ट्रेटेजी ही हमारी ये वाली होने वाली है, कौन सी? स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवीनिंग, ठीक है। तो स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवीनिंग क्या है और कब वो लगती है, तो वो उस चीज के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। दो स्ट्रेटेजीज हम पढ़ चुके हैं जिसके थ्रू हम अपने सेक्युलर ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करते हैं। और जो हमारी तीसरी स्ट्रेटेजी है वो कौन सी है? स्ट्रेटेजी ऑफ, uh, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवीनिंग। तो वो इंटरवीनिंग वाली क्या स्ट्रेटेजी है, कब लागू होती है, ये वाला क्वेश्चन समझ में आया ना आपको कि आप कुछ भी नहीं कर सकते हो धर्म के नाम पे। गवर्नमेंट, अ, नॉन इंटरफेरेंस की पॉलिसी अडॉप्ट जरूर करती है लेकिन वो इंटरवीन कर सकती है। तो यहाँ पे एक बड़ा सा नो लिख देते हैं हम, क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट इंटरवीन करती है। तो तीसरी स्ट्रेटेजी ही हमारी वो होने वाली है, तो उसे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Brains dot com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। Magnet brains डॉट कॉम पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Indian secularism strategy of intervention. Recall करो जरा, पिछले वीडियोस तक हम लोगों ने दो स्ट्रेटेजी पढ़ चुके हैं कि किस तरह से इंडियन सेकुलरिज्म अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए कौन-कौन सी स्ट्रेटेजीज पे काम करता है। अब इस वीडियो में हम तीसरी स्ट्रेटेजी पढ़ने वाले हैं, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम पिछले वीडियो में जो हमने डाउट, अ, स्टार्ट किया था, या फिर कह सकते हैं जो डाउट हमने देखा था, उसे रिकॉल करो। Recall the doubt. Can I do anything in the name of religious practice and government will not intervene? मतलब क्या मैं धर्म के नाम पे किसी भी प्रकार की चीजें कर सकता हूं और गवर्नमेंट मुझे रोकेगी नहीं, इंटरवीन नहीं करेगी? क्यों? क्योंकि हमने पिछली स्ट्रेटेजी जो देखी थी वो क्या थी? स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस। जैसे एग्जाम्पल में क्या मैं ह्यूमन बींग्स की बलि दे सकता हूं, सेक्रीफाइस कर सकता हूं? मैं बोलूंगा नहीं नहीं, ध-, धर्म के नाम पे मुझे सिद्धि चाहिए, या फिर कह सकते हैं कि मुझे यश प्राप्ति चाहिए, कुछ भी चाहिए और लोगों की बलि दूंगा तो सब सही मिलेगा। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आप धर्म के नाम पे कुछ भी सेक्रीफाइस मतलब कुछ भी नहीं कर सकते हो, गवर्नमेंट इंटरवीन भी कर सकती है। वही चीज मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। और इसी स्ट्रेटेजी को क्या कहा गया है? स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन कहा गया है कि government may intervene time to time, government may intervene to stop the person from doing the discrimination. क्यों? क्योंकि एक एग्जांपल देता हूं। जैसे अब क्या हो रहा है कि आप यहाँ पे अगर धर्म के नाम पे इस तरह से ह्यूमन बींग्स को सेक्रीफाइस करने लगेंगे तो ये तो आप क्या कर रहे हैं, ये तो आप धर्म के नाम पे एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, इनजस्टिस कर रहे हैं, आप क्राइम कर रहे हो लोगों की जान देना, ठीक है। तो गवर्नमेंट इंटरवीन करती है समय समय पर। समय समय पर मतलब क्या है कि लॉ एंड ऑर्डर अगर स्टैब्लिश करना है, या फिर कह लीजिए कि कहीं पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, कोई अनजस्ट प्रैक्टिस है, यहाँ पे, अ, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, तो उसके नाम पे क्या होती है, उसके नाम पे गवर्नमेंट इंटरवीन कर सकती है रिलीजियस प्रैक्टिसेस में। इस पॉइंट को ध्यान रखना। और यही इंडियन सेकुलरिज्म को इंडियन सेकुलरिज्म बताता है। कैसे, वो मैं आपको समझाऊंगा। तो you can relate this with the practice of untouchability. जैसे अनटचेबिलिटी क्या एक रिलीजियस प्रैक्टिस थी हिंदुइज्म में, मतलब ऊपर अपर कास्ट लोअर कास्ट वाला कंसेप्ट चलता था, और जो लोअर कास्ट के लोग हैं उन्हें अनटचेबल्स माना जाता था, उन्हें सोसाइटी में रखा नहीं जाता था, सोसाइटी से बाहर रहते थे वो लोग, छुआछूत वाली प्रथा चलती थी, उन लोगों को पानी नहीं लेने दिया जाता था, तो सारी चीजें होती थी। अनटचेबिलिटी की प्रैक्टिसेस को क्या है बहुत पहले से फॉलो किया जा रहा था इंडिया में इंडिपेंडेंस के पहले। फिर क्या होता है कि ये रिलीजियस प्रैक्टिस थी, ठीक है, तो ये क्या है अगर देखा जाए तो रिलीजियस प्रैक्टिस है, लेकिन गवर्नमेंट ने इंटरवीन करके इसे क्या किया, बंद कर दिया, अनटचेबिलिटी को बैन कर दिया। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अनटचेबिलिटी बैंड है। तो उस सेंस में क्या है, हमने ये एग्जाम्पल देखा कि क्या होता था, एक तरह से हम देखते थे कि in order to prevent this religion based exclusion and discrimination, religion के नाम पे एक्सक्लूजन और डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, किसका, Of lower caste, the Indian constitution bans untouchability. और इस तरह से अगर एक्सक्लूजन होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है धर्म के नाम पे, तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसे बैन कर सकती है, और गवर्नमेंट ने वह किया भी। तो ये वही चीज बताया कि गवर्नमेंट ने इंटरवीन किया, यह है स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन। गवर्नमेंट ने क्यों इंटरवीन किया? ताकि वो क्या कर सके, जो डिस्क्रिमिनेशन है, जो एक्सक्लूजन है, उसे रोक सके, उस चीज पर लगाम कसी जा सके। तो ये वही बताया गया। You can relate this with the practice of untouchability. आया समझ में? अनटचेबिलिटी को बैन करके गवर्नमेंट एक एग्जांपल देती है कि एट टाइम्स गवर्नमेंट में इंटरवीन ऑल्सो। इसी चीज को जैसे आप देखोगे तो अभी रिसेंटली ट्रिपल तलाक, ट्रिपल तलाक को क्या किया गवर्नमेंट ने, बैन कर दिया। क्यों? क्योंकि वो वुमेन के साथ में डिस्क्रिमिनेशन होता था, मुस्लिम वुमेन के साथ में। तो गवर्नमेंट क्या करती है, टाइम टू टाइम इंटरवीन कर सकती है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए, डिस्क्रिमिनेशन रोकने के लिए, एक्सक्लूजन रोकने के लिए, अगर धर्म के नाम पे कुछ गलत हो रहा है तो उस चीज को रोकने के लिए। आया समझ में? तो यही सारी चीजें हमने इस टॉपिक में देखी कि गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी क्या है इंटरवेंशन की, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन क्यों जरूरी है और कैसे फॉलो की जाती है। ठीक है, in this way state adopts the strategy of intervention. कोई डाउट नहीं होना चाहिए, यहाँ पे स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन भी कंप्लीट होता है। अभी एक और चीज है यहाँ पे क्या, कि जो इंटरवेंशन है तो हमेशा नेगेटिव इंटरवेंशन नहीं होता है। नेगेटिव इंटरवेंशन किस सेंस में, कि गवर्नमेंट हमेशा रोकने के लिए नहीं आती है, कभी-कभी क्या करती है गवर्नमेंट रिलीजियस मैटर्स में इंटरवीन करती है प्रमोशन के लिए भी। प्रमोशन के लिए किस चीज के, प्रमोशन के लिए मतलब कि जैसे एक एग्जांपल देखते हैं, गवर्नमेंट क्या करती है, government is granting the rights to religious communities to set up their own school and colleges. जैसे मान लो कोई माइनॉरिटी रिलीजन है, ठीक है, माइनॉरिटी रिलीजन में क्रिश्चियंस आ गए, मुस्लिम्स आ गए, सिख आ गए, तो गवर्नमेंट एट टाइम्स क्या करती है, गवर्नमेंट इन रिलीजियस कम्युनिटीज को कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देती है। जैसे क्या देती है, ग्रांट्स दे देती है, पैसे दे देती है, ताकि वो अपने रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को चला पाए। वो माइनॉरिटी है, पीछे रह जाएंगे, ठीक है। जैसे रिजर्वेशन क्या होता है, रिजर्वेशन जो पीछे रह गए लोग उन्हें आगे लाने के लिए दिया जाता है। तो वैसे ये रिलीजन्स को भी क्या है, सपोर्ट की जरूरत होती है। क्यों? क्योंकि मेजोरिटी में नहीं है, इनके पास पैसों की कमी हो सकती है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जैसे मदरसा जो होते हैं या फिर कह लीजिए जो, आ, माइनॉरिटी कॉलेजेस स्कूल्स होते हैं, तो उन्हें ग्रांट्स प्रोवाइड करती है, उन्हें क्या देती है, एक तरह से फंड्स दे देती है, ठीक है। तो ये हो गया। तो गौ-, ये जो इंटरवेंशन है पॉजिटिव भी होता है इस तरह से, और नेगेटिव किस सेंस में होता है, नेगेटिव प्रैक्टिसेस को रोकने के लिए, कि नेगेटिव प्रैक्टिसेस पे भी इंटरवीन कर सकती है और पॉजिटिवली लोगों को प्रमोट करने के लिए भी, या फिर रिलीजन्स को क्या मतलब, यहां पे देखो रिलीजन को प्रमोट नहीं कर रही है, उस रिलीजन की मदद कर रही है एक तरह से। मदद करना तो सही है ना, तो वही चीज यहां पे हो रही है। तो ये गवर्नमेंट की जो हमने तीसरी स्ट्रेटेजी देखी, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन, तो स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन भी हमने डिस्कस कर लिए। तो इसी के साथ क्या होता है, इसी के साथ हमारी तीनों स्ट्रेटेजीज कंप्लीट होती है। I hope अब अगर आपको क्वेश्चन आता है, क्या क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन इन जनरल आ गया, इन जनरल आ गया कि what are the various strategies which Indian Indian government adopts to achieve its secular objective. तो ये तीनों स्ट्रेटेजी आपको लिखना है। कहां से स्टार्ट करना है स्ट्रेटेजी? देखो, एक स्ट्रेटेजी तो हमारी हो गई स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन, दूसरी नॉन इंटरफेरेंस हो गई, और तीसरी strategy strategy of distancing itself from itself from religion. तो ये तीन स्ट्रेटेजीज, तीनों स्ट्रेटेजीज को एक्सप्लेन कर दो। हमने एक्सप्लेन करी है तीन वीडियोस में, आपको एक आंसर में एक्सप्लेन करना रहेगी। और अगर स्पेसिफिक क्वेश्चन आता है तीनों स्ट्रेटेजीज पे तो वो भी बनना चाहिए। स्पेसिफिक कैसा कि सिर्फ ये पूछ लिया explain the strategy of intervention या फिर explain the strategy of non interference, तो स्पेसिफिकली भी बनना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ हमारा ये वाला जो हेडिंग मतलब ये वाला जो टॉपिक था स्ट्रेटेजीज का वो कंप्लीट होता है। अब लास्ट टॉपिक जो हमारा है वो ये, अब हम कंपेयर करते हैं इंडियन सेकुलरिज्म को with the secularism of other countries, ठीक है। जो दूसरी कंट्रीज है वर्ल्ड की, उन कंट्रीज के साथ में इंडियन सेकुलरिज्म को अब कंपेयर करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। क्लियर है? इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे difference between Indian secularism and secularism of other countries. समझिएगा इस चीज को। अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ चुके हैं, मतलब हम लगभग लगभग पूरा चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। हमारा लास्ट टॉपिक है ये, ठीक है। इसके बाद चैप्टर जो हमारा थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट हो जाएगा। तो हमने क्या पढ़ा अभी तक? हमने सेकुलरिज्म को समझा, इंडियन सेकुलरिज्म को समझा, हमने ऑब्जेक्टिव्स देखे कि जो सेकुलर एक कंट्री अगर अपने आप को सेकुलर कंट्री कह रहा है तो उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। फिर हमने ये भी देखा कि what are the strategies adopted by us, मतलब इंडिया के द्वारा क्या स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट की गई है टू अचीव और टू अटेन those objectives, उन ऑब्जेक्टिव्स तक पहुंचने के लिए हमने क्या किया, क्या स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट की है, ये भी देखा। अब बात यह आती है कि हम बोलते हैं Indian secularism is different from the other secular countries, तो अलग है तो कैसे अलग है? सिंह निकले हुए क्या है इंडियन सेकुलरिज्म के? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तो इंडियन सेकुलरिज्म अलग कैसे है, वही सारी चीजें हम क्या करने वाले हैं, वही सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। देखो तो एक ये जो स्टेटमेंट है, some secular objectives are globally accepted, there are differences in their practices. इसका मतलब क्या है कि अगर सेकुलरिज्म की बात करें तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स ग्लोबली एक्सेप्टेड होते हैं। ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं और एक्सेप्टेड कैसे होते हैं वो मैं समझाता हूं। जैसे एग्जांपल के लिए आप समझो, एग्जांपल के लिए हम क्या देखते हैं कि सेकुलर कंट्री का एक ऑब्जेक्टिव ये होता है कि one religion does not dominate over the another. तो अब जब एक रिलीजन दूसरे रिलीजन के ऊपर डोमिनेट नहीं करेगा, तो वो सेकुलर ऑब्जेक्टिव है जिसे हम फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। तो ये ऑब्जेक्टिव इंडिया में भी माना जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है और उसे फुलफिल करने की कोशिश की जाती है। यूएस में भी किया जाता है, फ्रांस में भी किया जाता है, हर हर कंट्री में किया जाता है जो अपने आप को एक सेकुलर कंट्री बोलता है। लेकिन क्या है कि ग्राउंड रियलिटी अगर देखी जाए कि जो प्रैक्टिस है उसमें डिफरेंसेस आ जाते हैं। जैसे हमारी स्ट्रेटेजीज जो होती है वो अलग हो सकती है किससे, यूएस से। तो ये जो स्ट्रेटेजी अलग अलग है वही इंडियन सेकुलरिज्म को दूसरे सेकुलर कंट्रीज से अलग बनाती है। क्या स्ट्रेटेजीज अलग है वो मैं बताता हूं। जैसे तो first amendment of US constitution, इस चीज को एक कहानी को समझिए कि यूएसए में जो कॉन्स्टिट्यूशन था उनका, तो यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में जो पहला अमेंडमेंट हुआ, अमेंडमेंट क्या होता है? अमेंडमेंट मतलब संशोधन। संशोधन मतलब क्या होता है ये भी डिफिकल्ट हो गया। संशोधन का मतलब ये होता है कि चेंजेस लाना। आपने कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया, फिर आपको लग रहा है कि नहीं नहीं यार ये तो बदलना चाहिए, तो जो बदलने की बात होती है वो होता है अमेंडमेंट। ठीक है, तो जो पहला अमेंडमेंट हुआ था यूएस में, तो first amendment makes the strict separation between the state and religion. Strict separation. तो जैसे आप अगर स्ट्रेटेजी की बात करो, कौन सी स्ट्रेटेजी हो सकती है, जरा क्वेश्चन के फॉर्म फॉर्मेट में लो इसे। मैं आपसे पूछता हूं कि सेपरेशन कर देना ये किस स्ट्रेटेजी का पार्ट हो गया, strategy of distancing itself from religion वाली स्ट्रेटेजी का। ठीक है, तो ये स्ट्रेटेजी यूएस में, इंडिया में भी कोई नई बात नहीं है इसमें। ठीक, लेकिन अब इस स्ट्रेटेजी के बाद में, या फिर कह सकते हैं कि इस सेपरेशन के बाद में क्या चेंजेस आए, इस सेपरेशन के बाद में चेंजेस ये आए that neither the state nor religion can interfere in the affairs of one another. मतलब अब ना स्टेट इंटरफेयर करेगा ना रिलीजन इंटरफेयर करेगा, दोनों के मैटर्स में, दोनों एक दूसरे से अलग अलग हो गए काफी। तो दोनों एक दूसरे से इंटर, दोनों एक दूसरे के मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे, दोनों एक दूसरे से अलग हो गए, ये उनकी पहली स्ट्रेटेजी हो गई है। ठीक है, तो ये स्ट्रेटेजी यूएस में भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे स्ट्रिक्ट सेपरेशन हो गया बहुत ज्यादा। लेकिन आप इंडिया में ही देखोगे तो इंडिया में strategy of distancing itself from religion है, लेकिन उसी के साथ साथ में हमारी एक स्ट्रेटेजी क्या बोलती है, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन भी बोलती है। तो there is no strict separation between religion and the state as it is in USA. जैसा यूएसए में बहुत स्ट्रिक्ट सेपरेशन है ना, ठीक वैसा ही सेपरेशन हमारे इंडिया में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर आप देखोगे जो हमने डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में, इंडिया में हम अपने सेक्युलर ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए we have we have a strategy of intervention also, कि जिसके चलते हमारी गवर्नमेंट क्या करती है, जिसके चलते हमारी गवर्नमेंट इंटरवीन भी करती है। किसमें? रिलीजियस मैटर्स में इंटरवीन करती है। कैसे करती है? तो देखो, state can intervene in religious affairs, example banning untouchability, triple talaq, ये एग्जांपल्स हैं कुछ हमारे सामने कि एट टाइम्स जो स्टेट है, state had intervene between the religious matters, religious affairs के साथ में क्या किया है, उनमें चेंजेस किए हैं, उनको किसी को बैन किया है तो किसी को लागू किया है, किसी में कुछ मॉडिफिकेशंस लाए हैं। तो इस तरह से हमने ये एग्जांपल देखे कि state can intervene in religious affairs in India, whereas there is a very strict separation in US. तो यूएस में बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट सेपरेशन है, रिलीजन को अपने हाल पे छोड़ दिया है, और गवर्नमेंट अपने हाल पे है। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में हमने क्या बोल दिया कि नहीं नहीं इतनी आजादी नहीं देंगे। We we have adopted the strategy of intervention whereby we time to time we intervene in the religious matters. Religious affairs में हम टाइम टू टाइम क्या करते हैं, इंटरवीन करते हैं। और अब जो इंटरफेरेंस होता है, हम इंटरफेयर करते हैं नो डाउट हमारी गवर्नमेंट, तो इंटरफेरेंस भी होता है तो ऐसा नहीं कि कभी भी उठ के चले गए बोल दिया कि नहीं नहीं ये नहीं करोगे, धर्म ये नहीं हो सकता है, रिलीजन में ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए। This interference is always based on ideal grounds. Ideal grounds क्या है, देखो आइडियल ग्राउंड्स का मतलब ये होता है कि अगर इंटरवीन कर भी रहा है, इंटरफेयर कर भी रहा है गवर्नमेंट, तो इंटरफेरेंस के लिए जो ग्राउंड्स हैं वो ग्राउंड्स आइडियल होना चाहिए। आइडियल होना चाहिए मतलब कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के पर्सपेक्टिव हो सकता है, या फिर आप समझ लीजिए कि कहीं पे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, तो इसीलिए ट्रिपल तलाक वाला मैटर जो था वो रिलीजियस मैटर था, लेकिन गवर्नमेंट ने इंटरवीन किया। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से अगर आप समझें इस चीज को तो स्टैब्लिश करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर स्टैब्लिश करने के लिए, डिस्क्रिमिनेशन रोकने के लिए इंटरवीन किया जा सकता है। क्लियर है? तो ये इंपॉर्टेंट चीज थी। फिर अगर हम आगे आते हैं तो जैसे और किस सेंस में इंडियन Secularism अलग है, तो अगर आप फ्रांस की एक कहानी देखते हैं, कहानी क्या देखते हैं मतलब एक इंसिडेंट देखते हैं, तो फरवरी 2004 में फ्रांस पास्ड, मतलब फ्रेंच गवर्नमेंट जो थी, तो they passed a law banning students from wearing any conspicuous religious और पॉलिटिकल साइन, कॉन्स्पिशियस रिलीजियस और पॉलिटिकल साइन और सिंबल। इसमें क्या आ जाता है, जैसे कि फ्रांस की गवर्नमेंट ने 2004 में एक लॉ पास कर दिया जिसके चलते कि स्कूल में जितने भी स्टूडेंट्स हैं, तो स्कूल में स्टूडेंट्स क्या है, किसी प्रकार का कोई रिलीजियस सिंबल, रिलीजियस साइन अपने ऊपर कैरी नहीं कर सकते। जैसे हेड स्कार्फ्स मुस्लिम वुमेन पहनती थी, मुस्लिम गर्ल्स जो होती थी वो, ठीक है। फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तो कोई क्रिश्चियन मतलब वो क्रॉस वाला बड़ा सा क्रॉस पहन के नहीं जा सकता है, स्कल कैप नहीं लगा सकते थे ज्यूज। तो इस तरह से उन्होंने क्या कर दिया, रिलीजियस सिंबल्स जो भी थे या फिर रिलीजियस साइंस जो भी थे उन, उन चीजों को बैन कर दिया स्कूल्स में, ठीक है। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, क्या यहाँ पे लोगों को अपनी रिलीजियस प्रैक्टिस को फॉलो करने की पूरी आजादी मिल रही है? नहीं मिल रही है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट इंटरफेयर कर रही है इनके रिलीजियस प्रैक्टिसेस में। Whereas at the same time the strategy of non interference is always is also followed, ठीक है। इंडिया में अगर देखा जाए तो इंडिया में हम क्या कर रहे हैं, इंटरवीन भी करते हैं, लेकिन इंटरवीन करने के साथ साथ में हम नॉन इंटरफेरेंस की स्ट्रेटेजी को भी अडॉप्ट करते हैं। अब इस चीज को आप इस पॉइंट से रिलेट करो कि फ्रांस में इन्होंने नॉन इंटरफेरेंस वाली स्ट्रेटेजी अडॉप्ट नहीं करी है, वहां पे रिलीजियस टॉलरेंस उतनी ज्यादा नहीं है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, जबरदस्ती नाक घुसा रही है रिलीजियस मैटर्स में। लेकिन हमारे यहाँ हमने क्या कर आजादी रखी है कि स्कूल में आप देखोगे बच्चे हेड स्कार्फ्स भी पहन के जाते हैं, फीमेल जो गर्ल्स रहती हैं मुस्लिम गर्ल्स, तो वो लगा के जाती है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे क्या स्कल कैप भी पहन के जाते हैं, बहुत सारे बच्चे तिलक लगा के जाते हैं। तो हर चीज की क्या है, आजादी है। यहाँ पे नॉन इंटरफेरेंस वाली बात की जा रही है कि हमने नॉन इंटरफेरेंस की स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करी है, फ्रांस की तरह नहीं है जहां पे उन्होंने क्या है बहुत स्ट्रिक्ट कर दिया है रिलीजन और स्टेट के सेपरेशन को। तो इंडियन Secularism जो है तो वो फ्लेक्सिबल भी है, रिजिड भी है। At times we are At times our secularism is strict, कभी-कभी स्ट्रिक्ट हो जाता है, जैसे बैन करता है प्रैक्टिसेस को, और कभी-कभी क्या है हमारा रिलीजन जो है तो वो हमारा मतलब हमारा जो स्टेट जो है वो रिलीजियस प्रैक्टिसेस को क्या करता है, आजादी दे देता है नॉन इंटरफेरेंस के थ्रू। और ये सारी चीजें आइडियल ग्राउंड्स पे बेस्ड रहती है। हम देखते हैं कि कहीं ह्यूमन राइट्स ना वायलेट हो, कहीं डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ये सारी चीजें देखी जाती है। आया समझ में? तो इसलिए इंडियन सेकुलरिज्म क्या है, वर्ल्ड के दूसरे सेकुलर कंट्रीज से कुछ अलग है, इसमें कुछ अलग बात है, हमारे देश में ही कुछ अलग बात है। तो इसी के साथ क्या होता है, हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है थ्योरी पार्ट पर, ठीक है। आई रिपीट, थ्योरी पार्ट पर एक वीडियो और बनाएंगे हम, जिसमें हम क्या करेंगे, जिसमें हम कुछ क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे कि what are the most possible questions from this chapter, क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उन चीजों को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट हो जाता है, अब चैप्टर कंप्लीट हो गया है तो आप एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस पढ़ेंगे कि what are the frequently asked questions which can be asked from this chapter. इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। कौन से क्वेश्चंस? तो जो चैप्टर हमने कंप्लीट किया है थ्योरी पार्ट पर, उसी के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, ठीक है। पिछले वीडियो तक understanding secularism जो हमारा चैप्टर है, उस चैप्टर को हम थ्योरी पार्ट पर कंप्लीट कर चुके हैं। मतलब हमने सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स इन डिटेल समझे हैं, मैंने समझाया है और आपको समझ में आ गया है। कैसे समझ में आया है, अब मैं जानू भी तो सही कि आपको समझ में आया है या नहीं आया है। तो उस चीज के लिए मैं आपको कुछ क्वेश्चन देने वाला हूं और आपको उनका आंसर मुझे देना है। कैसे? मन ही मन में, मतलब आपको मन ही मन में रिकॉल करना है। ये सारे क्वेश्चंस में जो बताऊंगा तो these are the basic set of questions, मतलब ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और आपको क्या करना है, उनका आंसर रिकॉल करना है। पूरा चैप्टर पढ़ा है ना, तो पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद में आपको आंसर बनना चाहिए। स्टार्ट करते हैं हम लोग। आ, सबसे पहला अगर जैसे देखा जाए तो what is secularism, basic question ये यही बनेगा यहां से कि सेकुलरिज्म क्या होता है, नीड फॉर सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म की जरूरत क्या होती है, तो एक क्वेश्चन ये बनेगा, ठीक है, what is secularism and what is the need for secularism. तो सेकुलरिज्म और नीड फॉर सेकुलरिज्म, तो यहाँ पे आपको सेकुलरिज्म की डेफिनेशन तो पता ही है, separation of state from religion, ठीक। उसके बाद में जरूरत क्या है कि हमारे ये हमारा बेसिक राइट होता है, फंडामेंटल राइट, कि हम हमारी रिलीजियस फ्रीडम्स को एंजॉय कर लें। और स्टेट क्या करता है, स्टेट में encroach over this freedom and to ensure this there should be a separation between religion and state, वो चीजें हो गई, ठीक है। इन क्वेश्चंस के वीडियोस को मैं, मतलब इन क्वेश्चन के आंसर्स को मैंने वीडियो वाइज कन्वर्ट कर दिया है, तो उससे आपको और आसानी होगी और मदद मिलेगी कि अच्छा हाँ सेकुलरिज्म क्या है, सेकुलरिज्म की नीड क्या है, तो उसको आपको हर वीडियो में स्पेसिफिकली मिल जाएगा, कंटेंट भी एक्सप्लेनेशन भी।
क्लियर है? Need for separating religion from the state, दो पॉइंट्स में आपको उसका आंसर कंप्लीट करना है, मतलब एलोबरेट करना है। एक तो क्या है कि for the better functioning of a democratic society it is required to separate state from religion. अगर आपको आपकी कंट्री को एक डेमोक्रेटिक तरह से चलाना है तो आपको क्या करना होगा, सेपरेशन इंश्योर करना होगा कि आप रिलीजन को सेपरेट कर दो किससे, आप रिलीजन को सेपरेट कर दो स्टेट से, ठीक है, ताकि क्या हो कि स्टेट की पावर यूज करके कोई एक रिलीजियस माइनॉरिटीज, रिलीजियस मेजोरिटी क्या है माइनॉरिटीज के ऊपर डोमिनेंस ना एस्टैब्लिश कर पाए। एक पॉइंट ये हो गया। दूसरा पॉइंट क्या था हमारा कि इंडिविजुअल फ्रीडम को अगर आपको इंश्योर करना है, इंडिविजुअल जो रहेंगे तो वो अपनी रिलीजियस फ्रीडम को अपनी तरह से इंटरप्रेट करेंगे, वो किस रिलीजन में रहना चाहते हैं, किस रिलीजन को एग्जिट करना चाहते हैं, किस रिलीजन को फॉलो करना चाहते हैं, किस तरह से इंटरप्रेट करना चाहते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। इंटरप्रेट क्या होता है मतलब वो कैसे समझते हैं उस चीज को। तो अगर आप क्या करते हैं कि स्टेट को अगर आप सेपरेट नहीं करोगे तो स्टेट हो सकता है कि उन्हें वो ना करने दे, तो इंडिविजुअल फ्रीडम को एंजॉय करने के लिए सेपरेशन जरूरी है। ये दोनों पॉइंट्स हमने वीडियो में आपके साथ डिस्कस भी किए थे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि need for separating, what is the need, why it is required to separate. देखो शब्द बदल जाएँगे, अलग-अलग शब्दों में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाकी बेसिक कंसेप्ट क्या होना चाहिए, बेसिक कंसेप्ट ये होना चाहिए कि आपको कंटेंट पता होना चाहिए। अगर आपको कंटेंट पता और क्वेश्चन समझना सीख गए हो आप, तो आपसे किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपको बहुत आसानी से बनेंगे। और इस चीज को अभी से सीखना स्टार्ट करो। क्यों? क्योंकि अभी तो फिर भी आपको स्कूल में नोट्स दे दिए जाते हैं, स्कूल में क्वेश्चन आंसर दे दिए जाते हैं और आप उनको रट लेते हैं और लिख के आ जाते हैं, नंबर मिल जाते हैं। लेकिन क्लास नाइन्थ से ऐसा नहीं होगा ना, नाइन्थ से आपको बहुत ज्यादा पढ़ना रहेगा, सोशल में आपकी चार बुक हो जाएँगे, अभी तो तीन ही, इकोनॉमिक्स नया ऐड हो जाएगा। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको फिर ये मन से आंसर लिखने की हैबिट होना चाहिए। और मन से आंसर लिखते हो तो इससे आपकी राइटिंग हैबिट्स भी डेवलप होती है। कितना याद करोगे, मन से लिखना सीखो, ठीक है। ये हो गया, कंटेंट पता रहना चाहिए, पॉइंटर्स ध्यान में रहे, लेकिन उसको फ्रेम अपने मन से करना सीखो। तो need for separating religion from state, ये क्वेश्चन बन सकता है। फिर आता है what are the objectives of a secular country. तो वही सारी चीजें कि एक रिलीजन दूसरे रिलीजन के ऊपर डोमिनेट ना करे, एक ही रिलीजन के अंदर एक ग्रुप दूसरे ग्रुप के ऊपर डोमिनेट ना करे, स्टेट किसी भी प्रकार के रिलीजन को एनफोर्स ना करे। तो ये क्या है, these are some of the objectives of a secular country, या फिर what objectives a secular country must fulfil, ठीक है। कैसे भी क्वेश्चन आए तो ऑब्जेक्टिव्स आपको बन गए तो वो ऑब्जेक्टिव्स आपको लिखना रहेंगे, किसमें, सेक्युलर कंट्री के ऑब्जेक्टिव्स हो गए वो। क्लियर है? तो ये ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सेक्युलर कंट्री हो गया हमारा। फिर आते हैं what are the strategies of Indian state to achieve the objectives of secularism. तो इन जनरल क्वेश्चन पूछा ये, देखो मैंने आपको बताया था पढ़ाते समय भी कि ये इन जनरल हो गया। इन जनरल कैसे हो गया ये, इन जनरल ऐसे हो गया कि आपसे तीनों स्ट्रेटेजीज पूछ ली ना इन्होंने, what are the strategies of India, Indian state to achieve the objectives. तो ये तीनों स्ट्रेटेजीज लिखना है, एक्सप्लेन करना है, एग्जांपल देना है, ठीक। तो ये पाँच नंबर में आ सकता है ऐसा क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन हो गया ये। अब इसको अगर सब टॉपिक्स में भी पूछा जा सकता है कि स्ट्रेटेजी क्या है, distancing, strategy of distancing state from religion, ठीक है, ये स्ट्रेटेजी को एक्सप्लेन करो, स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन इंटरफेरेंस को एक्सप्लेन करो, स्ट्रेटेजी ऑफ इंटरवेंशन को एक्सप्लेन करो। तो सब टॉपिक्स में भी आ सकता है, ठीक है, ये सब टॉपिक्स में भी क्वेश्चन आ सकता है और इन जनरल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है जिसमें आपको सारी चीजें लिखना रहे। तो अब यहाँ पे आपको अपनी बुद्धि का, अपने विवेक का इस्तेमाल करना है, ठीक है। विवेक आपका फ्रेंड नहीं है, विवेक मतलब आपका मतलब ज्ञान जो है उसका, तो उसका इस्तेमाल करते हुए क्या करना है, आपको आंसर लिखना है। कैसा आंसर लिखना है कि क्वेश्चन जो पूछ रहा है, ठीक है, reply according to the demand of the question, जो क्वेश्चन डिमांड कर रहा है उसके अकॉर्डिंगली लिखना स्टार्ट करो, ठीक। अब एक और क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है, तो uniqueness of Indian secularism, comparison of Indian secularism with other countries of the world. तो इसमें आपको वही लिखना है कि यूनिकनेस क्या है कि हमारे यहाँ ब्लेंड देखने को मिलता है किस चीज का, कि इंडियन सेकुलरिज्म एक टाइम पे स्ट्रिक्ट भी, एक टाइम पे क्या है लीनिएंट भी है। We have adopted the strategy of intervention whereby we intervene in the religious matters, religious affairs, and at the same time we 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 promote the strategy of non interference. तो जहां पर हम रिलीजियस प्रैक्टिसेस को, रिलीजियस सेंटिमेंट्स को रिस्पेक्ट करते हुए अलग-अलग रिलीजन को उनके हिसाब से चीजें करने देते हैं। तो ये कुछ बेसिक सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं और मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। आई होप आपको सारे आंसर्स बने हो, मतलब रिकॉल किया हो आपने सारे आंसर्स। चैप्टर भी हमारा रिवाइज हो गया एक वीडियो में, हमने क्वेश्चन आंसर्स को भी डिस्कस कर लिया क्या पूछा जा सकता है, और इसके बाद में जो आपको नोट्स दिए जाते हैं स्कूल से, कॉपीज में जो क्वेश्चन आंसर्स लिखवाए जाते हैं, आप उन्हें याद कर लो। चैप्टर पूरा समझ में आ गया, क्वेश्चन आंसर्स देख लिए, अब बचा ही क्या है, ठीक है। समझ में आना ज्यादा जरूरी है मार्क्स से। तो ये सारी चीजें हो गई हमारी इस चैप्टर में। अब हम देखें तो थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर पार्ट पे भी, दोनों पार्ट पर चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है। आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, ठीक है। कैसा लगा ये भी बता सकते हैं आप लोग। और चैप्टर के नोट्स चाहिए तो you can visit our official website magnet brains dot com. Magnet brains dot com पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से हम पढ़ते आए हैं एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnet brains dot com. Thank you, thank you very much.